Okay, so can you all hear me? सबको मेरी आवाज़ आ रही है? यस बच्चा, चलो मैंने टेलीग्राम पे नोटिफिकेशन शेयर कर दिया है, सबको सुनाई दे रहा है? आया नोटिफिकेशन? फटाफट से येस नो कुछ रिप्लाई दे दो। Started started, will start with the lecture, just give me one minute. तब तक सब लोग चैप्टर का वेटेज टाइप करो कमेंट्स में, जिसको जिसको मेरी आवाज़ आ रही है please type the chapters weightage. Sorry. Good morning, very good morning everyone, very good morning. It's a beautiful morning today. Every day is a good day. Okay, चलो। <clears throat> All right, so let's start. Okay, चलो मेरे में भी वीडियो चालू हो गया है। सॉरी, ओके डन। रॉबिन हुड बेटा, मैं ये One Shot Lecture ले रहे हैं बेटा, इधर पे हर एक वर्ड एक्सप्लेन नहीं होगा। आपको अगर डिटेल एक्सप्लेनेशन देखना है तो आप इस चैप्टर का डिटेल वाला वीडियो जाके देख सकते हो, प्लेलिस्ट ऑलरेडी अवेलेबल है, ठीक है, जहाँ पे मैंने एक एक वर्ड एक्सप्लेन किया है। यहाँ पे हम कॉन्सेप्ट समझेंगे शॉर्ट में, ताकि आपका टाइम बचे और आपका रिविजन हो। Is this clear everyone? Okay चलो, so let's start with our today's session. I start, I will not waste any more time. Okay done. So I hope that I'm clearly audible and visible to everyone. Very good Yash, ठीक है, चलो all the best, all the best. जिनके प्रीलिम्स चालू है सबको ऑल द बेस्ट। आप बाकी का वीडियो बाद में देख लेना, अभी जाते जाते देख लो। Okay, so good morning everyone. Yes, the chapter is very important. इसका बोर्ड्स का वेटेज अप्रॉक्सीमेटली 4 टू 6 मार्क्स का है और सीईटी का वेटेज इसका अप्रॉक्सीमेटली आपका 6 टू 8 मार्क्स का जाता है, मतलब 6 से 8 क्वेश्चन आते हैं इस चैप्टर में से। नीट के लिए चैप्टर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी जैसे कि सबको पता है, कल अजय सर ने रात को वीडियो अपलोड किया था जिसमें उन्होंने बताया था कि आपका सीईटी का टेंटेटिव स्केड्यूल आया है, तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। जब फॉर्म फिलिंग चालू होगा, रजिस्ट्रेशन चालू होगा, कोई भी प्रोसेस चालू होगा तो आपको हम डेफिनेटली इन्फॉर्म करेंगे अपने Telegram group पे और वीडियो भी अपलोड करेंगे। और जिन बच्चों को डाउट है उनको मैं अभी बता देती हूँ कि हम सीईटी के लेक्चर्स भी आपके लेंगे बायो और फिजिक्स के, लेकिन कब? After your boards. Boards के पहले आपके सीईटी के लेक्चर्स नहीं होने वाले, आपका बोर्ड एग्जाम होने के बाद ही हम सीईटी के लेक्चर स्टार्ट करने वाले हैं। तो प्लीज़ कमेंट में पूछ पूछ के मेरा सर दर्द मत बढ़ा देना और खुद का इरिटेशन लेवल मत बढ़ा देना, ठीक है। चलो let's start with our today's chapter.
अभी हमारा जो आज का चैप्टर है Molecular Basis of Inheritance, इसमें बेसिकली हमारी जो स्टार्टिंग की स्टोरी है, हाफ चैप्टर किसके ऊपर बेस है, हमको ये प्रूव करना है कि डीएनए ही हमारा जेनेटिक मटेरियल है। देखो इनिशियली क्या था, इनिशियली सेल के अंदर जो बायोमोलिक्यूल सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में पाया जाएगा उस बायोमोलिक्यूल को बोल दिया जाता था कि वो जेनेटिक मटेरियल है। मतलब क्वांटिटी के हिसाब से डिसाइड करते थे कि ये बायोमोलिक्यूल जेनेटिक मटेरियल है। अभी हमारी नेकेड आइज में, हमारी नेकेड आइज से हम डीएनए नहीं देख सकते, ठीक है, हमारी नेकेड आइज से हम न्यूक्लिक एसिड नहीं देख सकते। तो हमको ऐसा लगा कि अरे न्यूक्लिक एसिड तो बहुत छोटा सा है, बहुत कम है, तो ये कैसे जेनेटिक मटेरियल हो सकता है, क्योंकि जेनेटिक मटेरियल मतलब ऐसा मटेरियल जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन ट्रांसफ़र करता है। तो साइंटिस्ट लोगों को ना प्रोटीन्स की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा सेल में दिखाई देती थी as compare to lipids and carbohydrates. तो कार्बोहाइड्रेट और लिपिड तो पहले ही पिक्चर में से बाहर हो गया था। ये जो वॉर चल रही थी, ये वॉर चल रही थी प्रोटीन एंड न्यूक्लिक एसिड के बीच में कि आखिर हमारा जेनेटिक मटेरियल कौन है, क्योंकि प्रोटीन्स हर जगह फैले हुए हैं, proteins are present in a scattered manner और न्यूक्लिक एसिड सिर्फ न्यूक्लियस में देखने को मिलता है, यानी कि डीएनए या आरएनए सिर्फ न्यूक्लियस में देखने को मिलता है। तो साइंटिस्ट लोगों का क्या मानना था कि अरे बाप रे, आपका प्रोटीन तो पूरी बॉडी में फैला हुआ है, यानी कि डेफिनेटली प्रोटीन ही जेनेटिक मटेरियल होगा, यही हमको अपने मम्मी पापा से मिला होगा। और न्यूक्लिक एसिड का क्या है, ये डीएनए तो एक छोटे से सेल के अंदर रहता है और एकदम न्यूक्लियस के अंदर, तो सोचो कितना छोटा क्वांटिटी होगा। बाद में साइंटिस्ट लोगों को पता चला आफ्टर थर्टी फोर्टी ईयर्स कि ये न्यूक्लिक एसिड जो है ये एक्चुअली में छोटा नहीं है, ये हमारे सेल के अंदर जो न्यूक्लियस है उस न्यूक्लियस के अंदर ये जो प्रेजेंट है, ये इसको हमने एक्चुअली पैकेजिंग करके अंदर रखा हुआ है। मतलब ये जितना छोटा दिखता है उतना छोटा है नहीं, मूर्ति लहान पण कीर्ति महान वाला सिस्टम है इधर पे। तो जब साइंटिस्ट लोगों को ये पता चला कि अच्छा न्यूक्लिक एसिड एक्चुअली में इतना छोटा नहीं है, उसको हमने अंदर पैक करके रखा है, तब उनको पता चला कि okay protein is not the genetic material, nucleic acid is the genetic material. ऐसे ही सिर्फ साइज या क्वांटिटी से डिसाइड नहीं किया, उसके लिए बहुत सारे बायोमोलिक्यूल टेस्ट वगैरह भी किए। तो ये जो आपका फर्स्ट टॉपिक है, इसमें से एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू आपके लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है। डीएनए की सबसे पहले डिस्कवरी किसने की थी? फ्रेडरिक मिशेर ने। इन्होंने वाइट ब्लड सेल्स के ऊपर स्टडी की, ये पस इन्फेक्शन के ऊपर स्टडी कर रहे थे। पस इन्फेक्शन मतलब क्या होता है, जब आपको पिंपल आता है या चोट लग जाती है तो उधर से जो येलो कलर का लिक्विड निकलता है उसको पस बोलते हैं। अब बेसिकली जहाँ पे भी इन्फेक्शन होगा वहीं पर आपके फाइटर सेल्स होंगे। तो ये जो डब्ल्यूबीसी थे, इन डब्ल्यूबीसी के अंदर प्रेजेंट था न्यूक्लिक एसिड। तो फ्रेडरिक मिशेर ने क्या किया, इन्होंने अलग-अलग हॉस्पिटल, अलग-अलग क्लिनिक में जाके सारे के सारे बैंडेज कलेक्ट किए, उस बैंडेज को क्लीन किया, उसमें से पस रिमूव किया और पस रिमूव करके इन्होंने उसको अलग-अलग केमिकल्स के साथ वॉश किया। तो इन्होंने क्या देखा कि लास्ट में जो अंदर का न्यूक्लियस बच रहा है, लास्ट में जो न्यूक्लियस बच रहा है, इस न्यूक्लियस के अंदर हमारा एक्चुअल जेनेटिक मटेरियल है। तो उन्होंने पहले इसको अल्कोहल के साथ वॉश किया तो सेल मेम्ब्रेन निकला, डब्ल्यूबीसी का सेल मेम्ब्रेन निकल गया। फिर इन्होंने इसको थोड़ा सा एंजाइम्स के साथ वॉश किया तो साइटोप्लाज्म भी डिजॉल्व हो गया। फिर इन्होंने और थोड़ा सा बेस केमिकल के साथ वॉश किया, एन ए ओ एच के साथ, सॉल्ट सोल्यूशन के साथ इसको वॉश किया तो इसके न्यूक्लियस के आसपास की न्यूक्लियर एनवलप भी डिग्रेड हो गई। तो इन्होंने इस कंपाउंड को नाम दिया न्यूक्लिन। क्या नाम दिया इन्होंने इस कंपाउंड को? न्यूक्लिन। मतलब ये न्यूक्लिन एक ऐसा सेल ऑर्गेनल है जिसके अंदर हमारा कुछ तो मैजिकल प्रोडक्ट है। न्यूक्लिन हमारा ऐसा सेल ऑर्गेनल है जिसके अंदर हमारा मैजिकल प्रोडक्ट है। अब इसका जब हमने पीएच टेस्ट किया, ठीक है, जैसे आप लिटमस पेपर से करते हो ना एसिड बेस, वैसे अलग अलग पीएच मीटर्स होते हैं। तो इसका जब पीएच टेस्ट किया तो पता चला कि हमारे न्यूक्लियस के अंदर जो भी हमारा मैजिक मॉलिक्यूल है, हमारे न्यूक्लियस के अंदर जो भी हमारा मैजिक मॉलिक्यूल है, वो मैजिक मॉलिक्यूल के पास बहुत सारा फॉस्फोरिक एसिड है। क्या है उसके पास? बहुत सारा फॉस्फोरिक एसिड है। और phosphoric acid is acidic in nature. तो उनको पता चला कि ये जो न्यूक्लियस के अंदर जो मैजिक मॉलिक्यूल है, इट इज़ एसिडिक मॉलिक्यूल। कैसा है ये? एसिडिक। तो न्यूक्लियस के अंदर जो मॉलिक्यूल है वो एसिडिक मॉलिक्यूल है, इसीलिए इसका नाम पड़ा न्यूक्लिक एसिड। क्या नाम पड़ा इसका? Nucleic acid. तो इस तरीके से डीएनए की डिस्कवरी हुई। डीएनए की नहीं बोल सकती मैं, न्यूक्लिक एसिड की डिस्कवरी हुई। बाद में जाके हमको पता चला कि न्यूक्लिक एसिड भी दो टाइप के होते हैं, एक होता है आरएनए, एक होता है डीएनए। अब मैं इसके बीच का डिफरेंस नहीं बताऊंगी, हमने ग्यारहवीं में पढ़ा है। आरएनए सिंगल स्टैंडर्ड होता है, डीएनए डबल स्टैंडर्ड होता है। आरएनए के पास थाइमिन नहीं होता है, ठीक है, इसके पास इसके जगह पे यूरासिल होता है, और डीएनए में थाइमिन प्रेजेंट होता है, ठीक है, ओके। तो आरएनए के नाइट्रोजन बेसिस कौन से हैं? ए जी सी यू। डीएनए के नाइट्रोजन बेसिस कौन से हैं? ए जी सी एंड टी। मैंने ना बहुत सुंदर तरीके से ये टॉपिक्स डिटेल में पढ़ाए हैं। अभी मैं अगर इधर डिटेल में पढ़ाने जाऊंगी तो चार घंटे में ये चैप्टर खत्म होगा। मैं इतना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती। आप बोलोगे तो भी मैं इतना टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। आपको अगर लगता है कि आपको ये टॉपिक डिटेल में देखना है तो प्लीज़ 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 इसी चैप्टर का मेरा डिटेल वाला वीडियो जाके देखो, आपको बहुत अच्छे से समझ जाएगा। Yes, this is just for revision कि न्यूक्लिक एसिड कितने टाइप के होते हैं। दो टाइप के होते हैं, आरएनए और डीएनए। आरएनए और डीएनए में क्या डिफरेंस होता है? आरएनए के पास यूरेसिल होता है, डीएनए के पास थाइमिन होता है। Is this clear everyone? और आरएनए की जो शुगर होती है वो राइबोज शुगर होती है, it has all the glue oxygen molecules. और डीएनए के पास जो होती है इसके पास एक ऑक्सीजन कम होता है, इसीलिए इसको कौन सी शुगर बोलते हैं? डीऑक्सीराइबोज। राइबोज मतलब कितने कार्बन वाली शुगर? पाँच कार्बन वाली शुगर। बोलो, इतना इंट्रोडक्शन क्लियर है? तो फर्स्ट पैराग्राफ में से आपको एग्जाम में क्या आता है? Who discovered DNA? Discovery of DNA was done by whom? तो फ्रेडरिक मिशेल सबसे पहले थे जिन्होंने डीएनए डिस्कवरी के लिए अपना काम कंट्रीब्यूट किया। अब अब हमारे बीच में ये कॉन्फ्लिक्ट था, मतलब अब ये झगड़ा चल रहा था साइंटिस्ट लोगों के बीच में।
वो अभी भी ये मानने को रेडी नहीं थे, मतलब उनको ये कंफ्यूजन था कि nucleic acid is the genetic material, but कौन सा न्यूक्लिक एसिड, आरएनए कि डीएनए, और क्या सच में न्यूक्लिक एसिड जेनेटिक मटेरियल है कि प्रोटीन्स जेनेटिक मटेरियल है। अभी भी ये कंफ्यूजन चल रहा था। साइंटिस्ट लोग ना कभी भी जब तक कोई बात आप दस बार प्रूव नहीं कर दोगे वो मानते नहीं है। तो इसी चीज़ को प्रूव करने के लिए, ये जो कंट्रोवर्सी, ये जो कंफ्यूजन चल रहा था, इसको क्लियर करने के लिए तीन अलग अलग ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट आए, ठीक है, जिसमें से हमारे पहले साइंटिस्ट थे फ्रेडरिक ग्रिफिथ। पहले साइंटिस्ट क्या थे, कौन थे? फ्रेडरिक ग्रिफिथ। ये एक ब्रिटिश मेडिकल ऑफिसर थे। इन्होंने बेसिकली क्या किया, इन्होंने माइस लिया, चूहे, और इन्होंने दो अलग, मतलब एक ही बैक्टीरिया लिया बट उस बैक्टीरिया के दो अलग अलग स्ट्रेन लिए। स्ट्रेन मतलब क्या होता है, टाइप्स, ठीक है। तो इन्होंने कौन सा स्ट्रेन लिया, इन्होंने लिया स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया। क्या लिया इन्होंने, इन्होंने क्या लिया, आ, सिर्फ वन शॉट देखकर आपका रिवीजन होगा। अगर आप सिर्फ वन शॉट देखकर ये एक्सपेक्ट करोगे कि आपको पूरा टॉपिक समझ जाए तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि वन शॉट में सारे टॉपिक्स डिटेल में नहीं कराए जाते। जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है सिर्फ वही टॉपिक्स डिटेल में कराए जाते हैं, बाकी टॉपिक्स का आपको ओवरव्यू दिया जाता है, ताकि आप, अगर आपको पूरा चैप्टर आता है, अभी आपके पास पढ़ने का टाइम नहीं है, तो आप 1.5 के स्पीड में वन शॉट को सुन सकते हो, उससे रिविजन अच्छे से होता है। One shot is for revision. आप वन शॉट देखोगे आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाता है, बट आपको उससे पहले चैप्टर पता होना चाहिए कि एक्चुअली में टेक्स्ट बुक में क्या दिया है। अगर आपने ज़िंदगी में कभी बुक ही नहीं खोली और आप वन शॉट देख के जा रहे हो तो आपका पूरा सिलेबस कवर नहीं होगा, बट फिफ्टी परसेंट सिलेबस कवर हो जाएगा, ठीक है, ओके। तो अगर कुछ भी नहीं किया है तो वन शॉट देख लो, और अगर रिवीजन किया है, मतलब पढ़ा है पहले से, तो वन शॉट से रिवीजन हो जाता है। यस एवरीबॉडी, ओके। हाँ, तो देखो ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट बोर्ड्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, सीईटी के लिए भी इंपॉर्टेंट है। सीईटी में इसमें से एमसीक्यू आता है, बोर्ड्स में इसमें से वन मार्क का क्वेश्चन आता है। तो फ्रेडरिक ग्रिफिथ का जो एक्सपेरिमेंट है, इसमें उन्होंने जो बैक्टीरिया लिया था, उस बैक्टीरिया का नाम क्या था? अभी कभी कभी क्वेश्चन एग्जाम में बैक्टीरिया का नाम स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया दिया जाता है, एस निमोनिया, और कभी कभी स्ट्रेप्टोकोकस की जगह पे डिप्लोकोकस दिया जाता है। याद रखो दोनों सेम वेराइटी के हैं, दोनों सेम वेरिएंट हैं, दोनों सेम वेरिएंट हैं, ठीक है। बस दोनों का थोड़ा सा स्ट्रेन में डिफरेंस है, बट दोनों निमोनिया कॉजिंग बैक्टीरिया है। दोनों क्या है? निमोनिया कॉजिंग बैक्टीरिया। तो प्लीज़ इधर पे कंफ्यूज मत होना। ओके, तो डिप्लोकोकस निमोनिया हो या स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया हो, इन्होंने इसकी दो वेराइटी ली, एक एस स्ट्रेन और एक आर स्ट्रेन। एस स्ट्रेन मतलब क्या होता है? स्मूथ बैक्टीरिया, यानी कि ऐसा बैक्टीरिया जिसके पास बाहर एक स्मूथ कैप्सूल होगी। क्या प्रेजेंट होगी? कैप्सूल। ये कैप्सूल किससे बनी है? ये बनी है लिपिड और शुगर से, इसीलिए उसको बोलते हैं लाइपोपॉलीसैकेराइड, क्योंकि ये कैप्सूल किससे बनी है? लिपिड और शुगर से, जिसके वजह से कोई भी डब्ल्यूबीसी सेल इसको, इस बैक्टीरिया को मार नहीं पाता, क्योंकि इसके पास बाहर बुलेट प्रूफ जैकेट है, बैक्टीरिया प्रूफ जैकेट है, सेल प्रूफ जैकेट है।
आर स्ट्रेन की जगह पे अगर मैं देखूं तो आर स्ट्रेन को हम रफ स्ट्रेन बोलते हैं, क्योंकि इसके पास कोई प्रोटेक्टिव लेयर नहीं है, जिसकी वजह से अगर बॉडी में ये बैक्टीरिया आया तो हमारे मैक्रोफाजेस इस बैक्टीरिया को फटाक से खा लेते हैं और हमारी बॉडी में इन्फेक्शन नहीं फैलता। तो R strain is a virulent strain, यानी आर स्ट्रेन से हमको इन्फेक्शन नहीं होगा, but smooth strain is virulent strain. Virulent strain मतलब क्या होता है, जिससे हमारी बॉडी में इन्फेक्शन फैलता है। तो स्टार्टिंग के दो एक्सपेरिमेंट एकदम क्लियर है। अगर हमने आर स्ट्रेन माइस में डाला तो उसके वजह से आपका माइस जिंदा था, क्योंकि यहाँ पे आपके बैक्टीरिया गए और बैक्टीरिया को किसने किल कर दिया, डब्ल्यूबीसी ने किल कर दिया आर स्ट्रेन को, जिसके वजह से इन्फेक्शन फैला क्या, नो इन निमोनिया नहीं हुआ, हमारे माइस को निमोनिया नहीं हुआ और माइस जिंदा था। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आर स्ट्रेन के पास कैप्सूल नहीं है, क्योंकि आर स्ट्रेन के पास क्या नहीं है, कैप्सूल नहीं है। जब हमने एस स्ट्रेन वाला बैक्टीरिया माउस के अंदर डाला तो एस स्ट्रेन वाले बैक्टीरिया के पास क्या है, कैप्सूल है। ये कैप्सूल किससे बनी है, लिपोपॉलीसैकेराइड से, यानी लिपिड और शुगर से, यानी बहुत मोटी लेयर है, जिसके वजह से डब्ल्यूबीसी इसको नहीं मार पाते। WBC can not kill R S strain, ठीक है। तो उसके वजह से क्या होगा, माउस को निमोनिया होगा, माउस को निमोनिया होगा और माउस मर जाएगा। अब मैंने थर्ड एक्सपेरिमेंट में क्या किया, मतलब फ्रेडरिक ग्रिफिथ सर ने थर्ड एक्सपेरिमेंट में क्या किया, उन्होंने ना इसी एस स्ट्रेन को जिसके वजह से माइस मर रहा था, इसको उन्होंने मार दिया, बैक्टीरिया को किल किया, मतलब बैक्टीरिया को हीट करके उसको किल किया और फिर उस बैक्टीरिया को माउस में डाला। तो देखो एस स्ट्रेन किसके वजह से, एस स्ट्रेन, मैं इतनी एनर्जेटिक इसलिए नहीं लग रही हूँ क्योंकि मुझे कंटिन्यू दो ढाई घंटा लेक्चर लेना है। अगर मैं अभी अपनी सारी की सारी एनर्जी डाल दूंगी तो फिर मुझे आगे एनर्जी नहीं रहेगी, फिर आगे का टॉपिक मुझे ऐसे उड़ाना पड़ेगा, है ना, and I and I don't want that. तो कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर मैं एनर्जेटिक नहीं भी लग रही हूँ तो भी आप पढ़ो, ठीक है, क्योंकि आपके अंदर एनर्जी होनी चाहिए, आपके बोर्ड एग्जाम्स नज़दीक आ रहे हैं, मेरी एनर्जी से इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा बेटा, ठीक है। तो एस स्ट्रेन किसके वजह से डेंजरस था, ये लिपोपॉलीसैकेराइड मेम्ब्रेन की वजह से डेंजरस था। अगर मैंने ये लिपोपॉलीसैकेराइड मेम्ब्रेन निकाल दिया और ये बैक्टीरिया को मार दिया तो क्या अब ये डेंजरस है? नो। तो ये जो एस स्ट्रेन है, मैंने इसको मार के जब बाउंस में इंजेक्ट किया तो डब्ल्यूबीसी ने क्या किया, इन्होंने इस हीट किल्ड एस स्ट्रेन को मार दिया, जिसकी वजह से माउस में निमोनिया होगा क्या? नहीं, माउस में निमोनिया नहीं होगा और माउस जिंदा रहेगा। तो अब लास्ट एक्सपेरिमेंट जो है ना, इस लास्ट एक्सपेरिमेंट की वजह से बहुत कंफ्यूजन हुआ, क्योंकि लास्ट एक्सपेरिमेंट में हमने क्या किया, हमने यहाँ पे मरे हुए स्मूथ बैक्टीरिया लिए और जिंदा आ, ये आर स्ट्रेन लिया, दोनों को मिक्स किया। अभी देखो टेक्निकली देखो इधर पे एक्सपेरिमेंट नंबर वन और एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री का मिक्सचर किया हमने। एक्सपेरिमेंट नंबर वन में भी माइस जिंदा था, एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री में भी माइस जिंदा था, तो इधर पे भी माउस जिंदा रहना चाहिए था, लेकिन इधर क्यों मर गया? क्योंकि जब हमने इस मरे हुए माउस का ब्लड सैंपल कलेक्ट किया तो इसके अंदर हमको कौन से टाइप के सेल्स देखने को मिले? हमने क्या डाला था, लाइव आर स्ट्रेन डाला था और हीट किल्ड एस स्ट्रेन डाला था। तो ब्लड में भी हमको यही मिलना चाहिए था ना, लेकिन ब्लड में कुछ अलग ही मिला। हमने जब इस मरे हुए माउस का ब्लड सेल्स देखा तो उसमें हमको एक्चुअली लाइव एस स्ट्रेन मिला। हमने लाइव एस स्ट्रेन डाला है क्या? नहीं। मतलब हुआ क्या इधर पे, यहाँ पे चेंजेस क्या हुए, आपका ये जो हीट किल्ड एस स्ट्रेन है इसने इस आर स्ट्रेन को एस स्ट्रेन में कन्वर्ट कर दिया। हीट किल्ड एस स्ट्रेन ने हमारे इस आर स्ट्रेन को एस स्ट्रेन में ट्रांसफॉर्म कर दिया। क्या कर दिया? ट्रांसफॉर्म कर दिया। यानी कि जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज हो गया क्रॉसिंग ओवर या रिकॉम्बिनेशन के वजह से, जिसके वजह से माउस के अंदर कौन से बैक्टीरिया बन गए? एस स्ट्रेन बन गए। और एस स्ट्रेन वाला बैक्टीरिया क्या करता है? माउस के अंदर निमोनिया पैदा करता है, जिसके वजह से वो माइस मर जाता है। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन एग्जैक्टली किसके वजह से हुआ? प्रोटीन के वजह से हुआ, डीएनए के वजह से हुआ, किसके वजह से हुआ वो नहीं पता चला, लेकिन ट्रांसफॉर्मेशन हुआ ये पता चला। तो ट्रांसफॉर्मेशन का सबसे पहले प्रिंसिपल किसने दिया हमको? फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने। तो आपको सीईटी में और बोर्ड्स में ये क्वेश्चन आता है, हु गेव ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल? तो फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने हमको ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल दिया था। कौन सा बैक्टीरिया यूज करके? स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिए। कौन सा बैक्टीरिया यूज करके? स्ट्रेप्टोकोकस या डिप्लोकोकस निमोनिए। Is this clear everybody? But देखो अभी भी हमारा कंफ्यूजन वैसा ही है कि जेनेटिक मटेरियल कौन है, दुनिया जानना चाहती है who is the genetic material. Proteins genetic material है कि न्यूक्लिक एसिड जेनेटिक मटेरियल है? यस, सो बहुत कंफ्यूजन है। तो अभी फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने तो कुछ बताया ही नहीं कि जेनेटिक मटेरियल कौन है, उन्होंने सिर्फ ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में बताया। तो अब आए next group of scientist, that is Avery, McCarty and MacLeod. इन्होंने क्या किया, इन्होंने ना एक सिंपल टेस्ट ट्यूब मेथड किया। इन्होंने क्या किया, एक simple test tube method carry out किया। उस टेस्ट ट्यूब मेथड में इन्होंने क्या किया, ये वाला एक्सपेरिमेंट देखो, यहाँ पे देखो, ये आपका आर स्ट्रेन है, ये आपका हीट किल्ड एस स्ट्रेन है, मतलब ये लिविंग आर स्ट्रेन है, ओके, और ये मरा हुआ एस स्ट्रेन है। मैंने क्या किया, मैंने एक ट्यूब ली, ठीक है, जिसमें मैंने ये दोनों डाला, ये दोनों डाला है, ठीक है, ये यहाँ पे दोनों डाला है, प्लस मैंने इसमें प्रोटीएज एंजाइम डाल दिया। क्या डाल दिया मैंने इसमें? प्रोटीएज एंजाइम डाल दिया। प्रोटीएज का फंक्शन क्या होता है? To break proteins. प्रोटीएज का फंक्शन क्या होता है? To break protein. यानी कि अगर प्रोटीएज एंजाइम के वजह से जेनेटिक इन्फॉर्मेशन ट्रांसफर हो रहा है, अगर प्रोटीन के वजह से जेनेटिक इन्फॉर्मेशन ट्रांसफर हो रहा है, यस, रिसर्चचं ईयर पण लक्षात ठेवणं खूप गरजेचं आहे, year and name of the scientist, okay.
देखो मैंने ना दो ट्यूब्स लिए, मैंने दोनों ट्यूब में सेम सेम मटेरियल डाला, मैंने हीट किल्ड एस स्ट्रेन और आर स्ट्रेन दोनों ट्यूब में मिक्स किया, और एक्स्ट्रा क्या डाला मैंने इसमें, इसमें मैंने प्रोटीएज एंजाइम डाला, इसमें मैंने डीएनएज एंजाइम डाला। प्रोटीएज एंजाइम क्या करेगा, प्रोटीन को ब्रेक करेगा। डीएनएज एंजाइम क्या करेगा, डीएनए को ब्रेक करेगा। अगर प्रोटीएज प्रोटीन कल्प्रिट है, मतलब अगर मेरा प्रोटीन जेनेटिक मटेरियल है जिसके वजह से मेरा हीट किल्ड एस स्ट्रेन मेरे आर स्ट्रेन को एस में कन्वर्ट कर रहा है और इसके वजह से निमोनिया हो रहा है, ठीक है, तो इस माउस में निमोनिया नहीं होना चाहिए, इस माउस में निमोनिया नहीं होना चाहिए क्योंकि मैंने प्रोटीन मार दिया। देखो इधर पे ट्रांसफॉर्मेशन जिसके वजह से हो रहा है, प्रोटीन के वजह से, मैंने उस प्रोटीन को ही मार दिया क्योंकि मैंने प्रोटीएज एंजाइम डाला, तो अब ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होना चाहिए ना, और अगर ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होगा तो एस स्ट्रेन नहीं बनेगा जिसके वजह से माउस जिंदा रहेगा। बट हमको क्या देखने को मिला, यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, यानी माउस को निमोनिया हुआ, यानी protein is not genetic material. Protein आपका जेनेटिक मटेरियल नहीं है, क्योंकि प्रोटीन मारने के बाद भी हमने सारे प्रोटीन्स को डिस्ट्रॉय कर दिया, फिर भी उसके बाद भी, हाँ, फिर भी उसके बाद भी हमारा माउस मर रहा है, यानी प्रोटीन के हाथ में कुछ भी नहीं है। आप प्रोटीन को मारो या मत मारो वो कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि protein is not the genetic material. जब हमने डीएनए एंजाइम को मारा तो ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुआ। क्या नहीं हुआ? ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुआ। ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुआ मतलब एस स्ट्रेन बना ही नहीं, मतलब हमारे माउस को निमोनिया नहीं होगा, और अगर निमोनिया नहीं होगा तो माउस जिंदा रहेगा। तो एवरी मैकार्टी, मैकली, एवरी मैकार्टी एंड मैक्लियोड ने ये प्रूव किया कि protein is not the genetic material, nucleic acid he genetic material है। बट अभी भी साइंटिस्ट सारे के सारे कन्विंस्ड नहीं थे। इधर देखो दिया इधर पे, all biologist were not convinced. तो finally last group of scientist आए, Hershey and Chase, Alfred Hershey and Martha Chase, और इन्होंने फाइनल प्रूफ दिया दैट डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल है और हम प्रूफ करके बताएंगे कि ये जेनेटिक मटेरियल क्यों है। अब अल्फ्रेड हर्शी और मार्था चेज, इन्होंने क्या किया, इन्होंने ना मॉडल ऑर्गेनिज्म बैक्टीरियोफाज को लिया। What is a bacteriophage? Yes, what is a bacteriophage? Phage माने वायरस, फाज मतलब क्या होता है? वायरस। कौन सा वायरस? जो बैक्टीरिया पे अटैक करता है, वायरस दैट अटैक बैक्टीरिया।
ऐसा वायरस जो बैक्टीरिया पे अटैक करता है उसको फाज बोलते हैं। ये देखो, ये आपका बैक्टीरिया है और ये आपका वायरस है। तो ये वायरस बैक्टीरिया पे अटैक कर रहा है, इसीलिए इस वायरस को क्या नाम दिया है? बैक्टीरियोफाज। क्या नाम दिया इस वायरस को? बैक्टीरियोफाज। अभी बैक्टीरियोफाज की एक खासियत क्या होती है, ये सिर्फ दो बायोमोलिक्यूल से बनता है। बैक्टीरियोफाज की जो आउटर लेयर होती है ये प्रोटीन से बनती है। किससे बनती है? प्रोटीन से। और बैक्टीरियोफाज का जो इनर कंटेंट होता है ये अपना न्यूक्लिक एसिड है। क्या है ये? अपना न्यूक्लिक एसिड। तो अभी हमको क्या चेक करना है, अभी हमको क्या चेक करना है कि जब रिप्रोडक्शन हो रहा है तो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में या एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म में क्या ट्रांसफ़र होगा। रिप्रोडक्शन के टाइम पे क्या ट्रांसफ़र होता है? डीएनए ट्रांसफ़र होता है कि प्रोटीन ट्रांसफ़र होता है? डीएनए ट्रांसफ़र होता है, है ना। बस वही चीज़ को प्रूव किया हर्षी और चेज ने। कैसे प्रूव किया मैम, मैं बताती हूँ। इन्होंने दो बैक्टीरियोफाज लिए, उसमें से एक बैक्टीरियोफाज के ऊपर इन्होंने रेडियो एक्टिव सल्फर डाला। क्या डाला? Radioactive sulphur. तो जिधर जिधर सल्फर था वो पार्ट चमकने लगेगा। किधर प्रेजेंट रहता है सल्फर? प्रोटीन में। किधर प्रेजेंट रहता है? प्रोटीन में। और दूसरे बैक्टीरियोफाज में इन्होंने रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस डाला। क्या डाला? Radioactive phosphorus. Phosphorus किधर प्रेजेंट रहता है? सिर्फ न्यूक्लिक एसिड में। तो सिर्फ न्यूक्लिक एसिड चमकेगा। देखो जिधर प्रोटीन है उधर सल्फर चमकेगा, जिधर न्यूक्लिक एसिड है उधर फॉस्फोरस चमकेगा, ठीक है। तो आपको ये जो सेल्स चमक रहे हैं उससे पता चलेगा कि कौन सा जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफ़र हो रहा है, कौन सा जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है, ठीक है। तो हमने ये बैक्टीरियोफाज इस बैक्टीरिया के ऊपर जब छोड़ा तो हमने क्या देखा कि बैक्टीरिया का बॉडी अंदर नहीं गया, मतलब अंदर हमको रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस देखने को मिल रहा है। क्या देखने को मिल रहा है? इधर पे फर्स्ट वाले केस में हमको रेडियो एक्टिव दिखी ही नहीं, रेडियो एक्टिविटी दिखी ही नहीं, क्योंकि फर्स्ट वाले केस में हमने किसको रेडियो एक्टिव किया था? सिर्फ बॉडी को। हमारे वायरस का जो बॉडी था, आउटर बॉडी, हमने सिर्फ उसको रेडियो एक्टिव किया था। बट बॉडी थोड़ी बैक्टीरिया के अंदर आती है, बैक्टीरिया के अंदर तो सिर्फ उसका जेनेटिक मटेरियल आता है। तो यहाँ पे there is no radioactivity. इससे पता चला कि प्रोटीन आगे ट्रांसफर नहीं होता है, क्योंकि वायरस की बॉडी किससे बनी है? वायरस की बॉडी किससे बनी है? प्रोटीन से। अगर वायरस के अंदर रेडियो एक्टिविटी होती, अगर वायरस के अंदर सल्फर दिखाई देता या बैक्टीरिया के अंदर सल्फर दिखाई देता, इसका मतलब वायरस की बॉडी अंदर गई है। पर इधर पे सल्फर दिख रहा है क्या? इधर सल्फर नहीं दिख रहा। क्यों नहीं दिख रहा? क्योंकि मैम सल्फर तो वायरस के बॉडी में है। तो क्या हुआ?
तो मैम वायरस अपना बॉडी थोड़ी अंदर डालता है, वायरस अपना बॉडी बैक्टीरिया के अंदर नहीं डालता, ठीक है। तो वायरस के बॉडी में सल्फर है, इसीलिए आपको वायरस के अंदर रेडियो एक्टिविटी, ये बैक्टीरिया के अंदर रेडियो एक्टिविटी नहीं दिखेगी, क्योंकि बॉडी अंदर गई ही नहीं। सेकेंड एग्जाम्पल जब हमने देखा, इधर पे आपको बैक्टीरिया के अंदर रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस देखने को मिल रहा है। क्यों मिल रहा है? क्योंकि रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस किसके पास था? वायरस के जेनेटिक मटेरियल में। तो वायरस ने अपना बॉडी बैक्टीरिया में नहीं डाला, वायरस ने क्या अंदर डाला? अपना जेनेटिक मटेरियल डाला। और वो जेनेटिक मटेरियल के पास क्या था? फॉस्फोरस था, और फॉस्फोरस हमको दिख रहा है, इधर सल्फर नहीं दिख रहा था। इसका मतलब वायरस ने क्या ट्रांसफ़र किया? प्रोटीन ट्रांसफ़र किया कि न्यूक्लिक एसिड ट्रांसफ़र किया? वायरस ने क्या ट्रांसफ़र किया? वायरस का जो बॉडी है ये प्रोटीन से बना है, और वायरस का ये जो दिल है ये न्यूक्लिक एसिड से बना है। तो वायरस क्या ट्रांसफ़र कर रहा है? बॉडी ट्रांसफ़र कर रहा है कि न्यूक्लिक एसिड ट्रांसफ़र कर रहा है? वायरस न्यूक्लिक एसिड ट्रांसफ़र कर रहा है। तो इससे हमको पता चला कि हर जनरेशन में सिर्फ न्यूक्लिक एसिड ही आगे ट्रांसफ़र होता है, और इसीलिए न्यूक्लिक एसिड अपना जेनेटिक मटेरियल है। इसीलिए न्यूक्लिक एसिड अपना क्या है? जेनेटिक मटेरियल है। तो अभी इस पर्टिकुलर पार्ट में से क्वेश्चन क्या आता है कि हमने कौन सा रेडियो एक्टिव फॉस्फोरस और कौन सा रेडियो एक्टिव सल्फर यूज़ किया। तो हमने P thirty two and S thirty five use किया। ये कैसे याद रखोगे? थर्टी फाइव, फाइव को अपन कैसे लिखते हैं? ऐसे एस जैसे, और फिर ऐसे लिख देते हैं, और सल्फर को भी एस से लिखते हैं। तो सल्फर कौन सा यूज़ किया था? थर्टी फाइव वाला। फाइव एंड एस दोनों सेम सेम, तो S thirty five and P thirty two, S thirty five and P thirty two. सबको इतना समझ में आया है? सब लोग थम्स अप दे दो एवरीबडी। चलो फटाक से इस क्वेश्चन का आंसर दो। किसने हमको फाइनल प्रूफ दिया कि डीएनए ही हमारा जेनेटिक मटेरियल है? देखो पहले ग्रिफिथ ने ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल दिया, हरगोविंद खुराना ने जेनेटिक कोड दिए, एवरी मैकार्टी मैक्लॉयड ने प्रूव किया कि DNA is the genetic material, but किसी ने इनकी बात नहीं मानी। तो फाइनली हर्शी और चेज ने प्रूव किया कि डीएनए हमारा जेनेटिक मटेरियल है। अब हम आते हैं डीएनए पैकेजिंग के ऊपर। अभी एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट, आपका जो ईयरफोन्स होता है, आपका जो वायर वाला ईयरफोन्स होता है, वो कितना लंबा रहता है? यस, वो कितना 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 लंबा रहता है। अभी इतने लंबे ईयरफोन्स को हम ऐसे ही बैग में डाल देंगे तो उसके अंदर गांठ पड़ जाती है, वो उलझ जाता है, फिर वो टूट जाता है, है ना। अगर मेरा ईयरफोन्स पाँच हज़ार का है तो मुझे उसको बहुत संभाल के रखना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगी, हर बार उस ईयरफोन को निकालूंगी, हर बार उसको अच्छे से फोल्ड करूँगी, फिर उसके पास वो जो वेलक्रो स्टिकर आता है, ऐसे हर जगह पे मैं वो स्टिकर लगा दूंगी ताकि मेरा ईयरफोन इधर उधर ना भागे।
सेम वे से ही हमारा जो डीएनए मॉलिक्यूल है, ये डीएनए मॉलिक्यूल एक यूकैरियोटिक सेल में बहुत बड़ा होता है। तो आपको सीईटी के लिए क्या इंपॉर्टेंट है कि एक यूकैरियोटिक सेल का डीएनए कितना बड़ा होता है, 2.2 मीटर। ये कितने मिलियन बेस पेयर से बनता है? Approximately ten raise to minus six million base pair से बनता है। यस, अप्रोक्सीमेटली द साइज, नहीं ये तो न्यूक्लियस का साइज है। आपका, अ, डीएनए का लेंथ कितना है? 2.2 metre. It contains about 4.6 into ten raise to minus six. Okay, ये देखो, अ, ये यू-, ये प्रोकैरियोटिक डीएनए है। यूकैरियोटिक डीएनए इससे भी बड़ा होता है। Eukaryotic DNA is more bigger than prokaryotic DNA. तो 2.2 मीटर इज वेरी बिग। 2.2 मीटर मतलब बहुत बड़ा डीएनए होता है। यस, ओके, चलो, ओके। सो अभी इतना बड़ा डीएनए है, अपना सेल है, सेल के अंदर ये न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस के अंदर ये जो खचखुच होता है, दिस इज अवर डीएनए। वो डीएनए एक्चुअली में कैसा दिखता है? इतना बड़ा। तो ये इतने बड़े डीएनए को हम इतने छोटे से न्यूक्लियस में कैसे फिट करते हैं, उसको बोलते हैं डीएनए पैकेजिंग। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? DNA packaging. सबसे पहले हम प्रोकैरियोट्स वाला डीएनए पैकेजिंग पढ़ेंगे। बेटा अमन देशमुख, वो ब्रैकेट वाला लाइन मैंने अपने डिटेल वाले लेक्चर में एक्सप्लेन किया है, उसका लंबा एक्सप्लेनेशन है कि डीएनए का लेंथ कैसे मेजर करते हैं। वो आपके हर एक न्यूक्लियोटाइड के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको मल्टीप्लाई करते हैं with the total number of base pairs. आपका ये जो डीएनए है, इधर पे ए है, इधर पे टी है, इधर पे जी है, इधर पे सी है, इनके बीच में आपका कितना डिस्टेंस होता है? अप्रॉक्सीमेटली 3.4 नैनोमीटर। तो इसको बेस पेयर से मल्टीप्लाई करते हो आप, आपके पास टोटल कितने बेस पेयर्स है उससे पता चलता है कि आपके डीएनए का लेंथ क्या है। अभी आपके सर के ऊपर से सब बाउंसर गया रहेगा, इसीलिए डिटेल वाला वीडियो जाके देखो, क्योंकि आधा घंटा मैंने ये सिर्फ एक टॉपिक एक्सप्लेन किया है, एक ब्रैकेट की लाइन एक्सप्लेन की है, ठीक है। मैंने आपको पहले ही बोला कि मैं ये टॉपिक पूरा डिटेल में पढ़ा सकती हूँ, लेकिन उसके लिए 4-5 घंटे जाएंगे, इतना टाइम अपने पास नहीं है। वन शॉट इतना लंबा नहीं होना चाहिए, वन शॉट मैक्सिमम 2 घंटे का होना चाहिए या एक डेढ़ घंटे का होना चाहिए। तो आपको अगर कोई पार्ट में डिफिकल्टी है तो आप डिटेल वाले लेक्चर में जाके देख सकते हो, ठीक है। चलो, अगर समझ गया है तो वेरी गुड। हाँ, what is packaging in prokaryotes? देखो, प्रोकैरियोटिक डीएनए, प्रोकैरियोटिक डीएनए अनडेवलप्ड होता है। सबसे पहली बात, प्रोकैरियोट के पास ना न्यूक्लियस होता ही नहीं है। प्रोकैरियोट के पास जो न्यूक्लियस होता है वो इनकम्प्लीट होता है, इसीलिए हम इसके न्यूक्लियस को क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोइड बोलते हैं। और इनका न्यूक्लियोइड है, इस न्यूक्लियोइड में भी इनकम्प्लीट डीएनए प्रेजेंट है, पर इनका डीएनए है तो लंबा ना, इनका डीएनए है लंबा। तो ये जो लंबा डीएनए है लीनियर फॉर्म में, ये कितना लंबा होता है? अप्रॉक्सीमेटली 1100 माइक्रॉन्स। कितना लंबा है? 1100 माइक्रॉन। और अपना सेल का साइज कितना है?
टू माइक्रॉन। तो मुझे 1100 माइक्रॉन से टू माइक्रॉन में इसको कन्वर्ट करना है, मतलब मुझे कितना छोटा करना है, बहुत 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 छोटा करना पड़ेगा इस सेल को। तो मैं कैसे करूँगी? डीएनए पैकेजिंग की मदद से। सबसे पहले ये जो मेरा लीनियर डीएनए है 1100 माइक्रॉन्स का, इसको मैं एक फोल्ड मार दूँगी। जैसे आप बड़े ऐसे रुमाल को फोल्ड मारते हो तो वो रुमाल छोटा हो जाता है, ठीक है। तो इसको पहले मैंने क्या किया, फोल्ड किया। फोल्ड करने से ये छोटा हो गया, बट मेरा फाइनल साइज़ कितना चाहिए मेरे को, टू माइक्रॉन्स का चाहिए, क्योंकि सेल का साइज़ कितना है, टू माइक्रॉन्स। अभी ये इलेवन हंड्रेड से थ्री हंड्रेड हुआ है, क्या ये अभी फिट हो सकता है इस सेल में? नहीं। अब मुझे इसको और ज़्यादा फोल्ड करना पड़ेगा, तो मैं इसके अंदर और ज़्यादा लूप्स बनाना चालू करूँगी। क्या करना चालू करूँगी? लूप्स बनाना चालू करूँगी। ये लूप्स को आपस में पकड़ के रखने के लिए, मतलब समझो ये आपका इतना बड़ा डीएनए है, आपने इसको ऐसे फोल्ड किया पर ये अभी भी बड़ा है, तो अब मैं इसको ऐसे एक दूसरे के साथ ऐसे लूप बना रही हूँ। अब ये थोड़ा छोटा हो गया बट अभी भी ये बड़ा है, तो ये लूप्स को आपस में पकड़ के रखने के लिए ये जो आपको लाइन दिखाई दे रही है इसको बोलते हैं आरएनए कनेक्टर, जो हमारे दोनों लूप को पकड़ के रखता है और डीएनए को खुलने नहीं देता, क्योंकि खुल गया तो पूरा का पूरा मेरा मेहनत वेस्ट हो जाएगा। यस एवरीबडी, लूप मतलब कॉइलिंग। अगर ये लूप खुल गया, मैंने वायर, आपका जो टेलीफोन वायर होता है, टेलीफोन वायर को आप कॉइल करके रखते हो, लपेट के रखते हो, अगर वो खुल गया तो पूरे घर में फैल जाएगा, कोई किसी का भी पैर उस पर अटक के कोई भी गिर जाएगा। तो ये लूप्स खुलने नहीं चाहिए, ठीक है, ओके। तो हमारा जो लीनियर डीएनए है, हमने उसको फोल्ड किया, उसको और और ज़्यादा लूप्स बनाए, चालीस पचास लूप बनाए, और ये लूप्स को आपस में पकड़ के रखने के लिए हमने इधर पे आरएनए कनेक्टर लगाया। क्या लगाया? आरएनए कनेक्टर्स लगाया। अभी ये लूप्स अभी भी बड़ा है, अभी कितना हो गया ये थर्टी माइक्रोन, इसका साइज़ कितना हो गया थर्टी माइक्रोन, पर मुझे इसको कितना छोटा बनाना है, टू माइक्रोन्स। तो अब मैं इसमें सुपर कॉइलिंग स्टार्ट करूँगी। सुपर कॉइलिंग मतलब क्या होता है, मैं इस लूप को भी और ज़्यादा कॉइल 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 करके इस डीएनए को और छोटा बनाने का ट्राई करूँगी। तो मेरे डीएनए का साइज़ फाइनली कितना हो गया, टू माइक्रोन्स। अब ये डीएनए बैक्टीरिया के अंदर जाने के साइज़ का हो गया। स्टार्टिंग में इसका साइज़ कितना था, इलेवन हंड्रेड माइक्रोन, पर अब मैंने इसको छोटा करके कितना कर दिया, हाँ अब मैंने इसका साइज़ छोटा करके कितना कर दिया, टू माइक्रॉन्स। तो इलेवन हंड्रेड से टू माइक्रॉन्स, इलेवन हंड्रेड माइक्रॉन से टू माइक्रॉन का साइज़ चेंज करने के प्रोसेस को बोलते हैं डीएनए पैकेजिंग। अब कभी-कभी क्या होता है, समझो अभी भी ये डीएनए थोड़ा सा बड़ा पड़ रहा है, अभी भी ये सेल के अंदर नहीं जा रहा है, तो हम इसमें से जो अनवांटेड पार्ट होता है वो निकाल देते हैं। डीएनएज और आरएनएज एंजाइम यूज़ करके हम इसका जो अनवांटेड पार्ट होता है वो कट करके निकाल देते हैं, ताकि हमारे डीएनए का जो साइज़ है वो थोड़ा और छोटा हो जाए और वो आसानी से अपने सेल के अंदर चला जाए। इसको बोलते हैं पैकेजिंग इन प्रोकैरियोट्स। अब इसमें से आपको एग्जाम में क्या आता है, जब आप डीएनए को एक साथ बांधते हो तो आपको जो क्लिप, क्लिप लाइक प्रोटीन्स लगते हैं ना, मतलब इधर पे क्लिप अटका के रखोगे, इधर पे क्लिप अटकाओगे, इधर पे क्लिप अटकाओगे, तो ये क्लिप लाइक होल्डिंग प्रोटीन्स जो होता है, इन प्रोटीन्स को बोलते हैं एच यू प्रोटीन्स। क्या बोलते हैं? H U proteins. क्योंकि प्रोकैरियोटिक सेल अनडेवलप्ड है तो उसके पास हिस्टोन प्रोटीन्स नहीं होता, पर हिस्टोन के जैसे दिखने वाला प्रोटीन होता है जिसको बोलते हैं H U proteins. This is very important for CET question कि प्रोकैरियोट्स, प्रोकैरियोट्स यानी ई कोलाई जो सिंपल ऑर्गेनिज्म है, इसके डीएनए में आपको हिस्टोन प्रोटीन नहीं मिलेगा। तो डीएनए को पकड़ के रखने के लिए हम कौन सा प्रोटीन यूज़ करते हैं? H U proteins in prokaryotes. हमारा बॉडी डेवलप्ड है तो यूकैरियोट्स के पास हिस्टोन प्रोटीन होता है, तो हमारे अंदर इतनी प्रॉब्लम नहीं होती। बस फ़र्क क्या है, हमारा डीएनए और बड़ा है। देखो इतना बड़ा अपना डीएनए है, 2.2 मीटर का। इसको मुझे कॉइल, फोल्डिंग, सुपर कॉइलिंग ऐसे कर करके कर करके इसको मुझे इस शेप में लाना पड़ता है, तब जाके ये मेरे सेल के अंदर बैठता है। ठीक है, तो इतना सब मगजमारी किसने किया? DNA is associated with non histone and histone proteins. And ये किसने बताया था हमको? आर कॉर्नबर्ग नाम के साइंटिस्ट ने। हमारा डीएनए का इतना कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर है, हमने इसको कैसे फोल्ड करके अपने सेल के अंदर डाला, उसमें सबसे बड़ा रोल है हिस्टोन्स का। What are histones? ये अपने पॉजिटिव प्रोटीन्स हैं। क्या है ये अपने positive protein? Basically histones are nothing but proteins. Proteins किससे बनता है? अमीनो एसिड से। अमीनो एसिड दो टाइप का होता है, एक एसिड अमीनो एसिड, एक बेसिक अमीनो एसिड। तो इसमें से जो एसिड अमीनो एसिड है वो नेगेटिव चार्ज का होता है और बेसिक अमीनो एसिड्स है इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है। तो हमने ऐसे दो बेसिक अमीनो एसिड्स लिए। कौन से दो बेसिक अमीनो एसिड्स लिए? Lysine and arginine. आपको ये सीईटी में पूछा जाता है कि हिस्टोन कौन से अमीनो एसिड से बनता है, लाइसिन एंड आर्जिनिन, क्योंकि इनके पास सबसे ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज है। आप बोलोगे मैम क्यों चाहिए पॉजिटिव चार्ज? क्योंकि हमको इस हिस्टोन मॉलिक्यूल्स के आसपास में अपना डीएनए बाइंड करना है। डीएनए के ऊपर कौन सा चार्ज होता है? DNA is always negatively charge. क्यों हमारा डीएनए नेगेटिव होता है? क्योंकि डीएनए के पास फॉस्फोरिक एसिड है। क्या है डीएनए के पास? Phosphoric acid. Phosphoric acid यानी कि उसके पास एक इलेक्ट्रॉन कम है, जिसकी वजह से वो इलेक्ट्रोनेगेटिव हो जाता है। तो डीएनए के पास नेगेटिव मॉलिक्यूल है। अब नेगेटिव अट्रैक्ट्स विद पॉजिटिव, तो अगर मैं नेगेटिव डीएनए को पॉजिटिव प्रोटीन्स के साथ कॉइल करूंगी तो इनके बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत स्ट्रांग होगा। केमिस्ट्री में आपने पढ़ा है नेगेटिव अट्रैक्ट्स विद पॉजिटिव, तो negative DNA will attract with positive histone protein, जिसकी वजह से आपका काफ़ी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा और डीएनए काफ़ी स्ट्रॉन्ग तरीके से पैक होगा। Is this clear everyone? तो हम क्या करते हैं, हम अपना डीएनए लेते हैं और हम हिस्टोन प्रोटीन्स लेते हैं।
कितना हिस्टोन प्रोटीन लेते हैं? देखो हम टोटल एट हिस्टोन मॉलिक्यूल्स लेते हैं। कौन से कौन से हिस्टोन मॉलिक्यूल? हिस्टोन मॉलिक्यूल चार टाइप का है, H two A, H two B, H three and H four. इसका दो मॉलिक्यूल, इसका दो मॉलिक्यूल, इसका दो मॉलिक्यूल, इसका दो मॉलिक्यूल, ऐसे मिलके अपने पास आठ मॉलिक्यूल्स का एक बॉल जमा होता है। क्या बनता है? एक आठ मॉलिक्यूल्स का ऐसे एक बड़ा सा सर्कल बनता है। इसको बोलते हैं ऑक्टामर। इसको क्या बोलते हैं? ऑक्टामर। और इसके आसपास जब आप ऐसे डीएनए को कॉइल करोगे, ये येलो वाला पार्ट क्या है आपका? डीएनए। तो इस पूरे स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं न्यूक्लियोसोम। क्या बोलते हैं इस पूरे स्ट्रक्चर को हम? न्यूक्लियोसोम। यानी आपका हिस्टोन के साथ आपका डीएनए बाइंड हो चुका है। ऐसा हम पूरे डीएनए को यूज करते हैं। ऐसा क्या करते हैं हम? पूरे के पूरे डीएनए को बाइंड करते हैं हिस्टोन मॉलिक्यूल्स के साथ, ठीक है। तो आपको ऐसा ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है इसको बोलते हैं beads on DNA, beads on string structure. क्या बोलते हैं इसको? Beads on string. यानी आपके दादी की या गांव में कोई होगा जो रुद्राक्ष माला पढ़ता है, या वो माला गिनते हैं ना, हरे कृष्णा हरे राम हरे राम, ऐसे माला गिनते हैं जो सीनियर सिटीजन्स होते हैं, दादी दादा लोग, वो लोग अपने हाथ में एक माला लिए रहते हैं और उसी को काउंट करते रहते हैं। तो वो माला कैसे दिखाई देती है? ऐसे धागा रहता है और बीच बीच में उसके मोती रहते हैं। तो वैसा ही ये मोती हमको ये डीएनए जैसा दिखाई दे रहा है, इसीलिए इसको नाम क्या दिया है? Beads on string structure. ये एमसीक्यू में पूछता है, इसीलिए मैं चार बार रिपीट कर रही हूँ, ठीक है। हमने डीएनए लिया, डीएनए को हमने हिस्टोन मॉलिक्यूल्स के साथ बाइंड किया तो हमको बीड्स ऑन स्ट्रिंग स्ट्रक्चर मिला। अभी यही मॉलिक्यूल जब और ज़्यादा सुपर कॉइलिंग करेगा तो आपका धीरे धीरे कंडेंसेशन होगा, कंडेंसेशन की वजह से लूप्स बनेंगे, लूप्स के वजह से आपका क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर बनेगा और फाइनली अब ये क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर हमारे न्यूक्लियस के अंदर जाने के लिए छोटा हो जाएगा और फिर हम इसको न्यूक्लियस के अंदर भेज देंगे। तो इस तरीके से हम यूकैरियोटिक डीएनए की पैकेजिंग करते हैं। अभी इसमें क्या क्या यूज़ होता है? हिस्टोन मॉलिक्यूल्स यूज़ होता है, plus non histone molecule use होता है। नॉन हिस्टोन मॉलिक्यूल कौन सा है मैम? ये वाला, ये जो आपको ऐसे डंडे जैसा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, it is not a histone protein. ये ऐसे ही कोई एक रैंडम प्रोटीन है, ऐसे ही एक रैंडम प्रोटीन है जिसका काम है डीएनए को हिस्टोन मॉलिक्यूल के पास लेकर आना और डीएनए को हिस्टोन मॉलिक्यूल से लेके जाना। मतलब डीएनए का एंट्री और डीएनए का एग्जिट दोनों नॉन हिस्टोन मॉलिक्यूल से होता है और ये हमारे हिस्टोन मॉलिक्यूल को पकड़ के रखता है, ठीक है। अभी इसमें से ना और एक क्वेश्चन आता है कि यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर आपका बन रहा है, ये देखो, ये जो स्ट्रक्चर आपका बन रहा है ये ना सोलेनॉइड के जैसा स्ट्रक्चर दिखता है। सोलेनॉइड मतलब क्या होता है? फिजिक्स में आपने पढ़ा है, फिजिक्स में आपने क्या पढ़ा है about solenoid structure? Yes everybody, ये देखो ऐसा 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 कॉइल रिंग होता है ना, टॉर्शन या सोलेनॉइड, तो इसका डायमीटर कितना है? ये सोलेनॉइड के स्ट्रक्चर का डायमीटर कितना है? थर्टी नैनोमीटर्स या थ्री हंड्रेड एंगस्ट्रॉम। ये नीट में भी आया था, सीईटी में भी आता है, बोर्ड्स में भी आता है। What is the diameter of solenoid DNA? तो अगर नैनोमीटर्स में पूछा है तो थर्टी नैनोमीटर्स, अगर एंगस्ट्रॉम में पूछा है तो three hundred angstrom. Is this clear everybody? Is this clear? ये देखो, ये आपका हिस्टोन मॉलिक्यूल है, इसके साथ डीएनए बाइंड हो रहा है, इससे आपका बीड्स ऑन स्ट्रिंग स्ट्रक्चर बन रहा है, जिससे आपका सोलेनॉइड का स्ट्रक्चर बन रहा है। दो हिस्टोन मॉलिक्यूल के बीच का जो डीएनए होता है उसको बोलते हैं लिंकर डीएनए। क्या बोलते हैं उसको? Linker DNA. Yes, is this clear everyone? Okay. इसके अलावा आ, हमारे पास दो डी दो टाइप का डीएनए स्ट्रैंड होता है, एक हेटेरोक्रोमैटिन, एक यूक्रोमैटिन। तो समझो ये आपका क्रोमोसोम है, ये आपका क्या है? क्रोमोसोम है। अभी इधर का डीएनए और इधर का डीएनए बहुत ज़्यादा टाइटली पैक हो गया है, तो ये माइक्रोस्कोप के नीचे डार्क कलर का दिखाई देता है। यहाँ पे इतना टाइट पैकेजिंग हुआ है कि ये डीएनए आपका ट्रांसक्रिप्शन करता ही नहीं है, ये इनएक्टिव हो जाता है। तो ऐसे डीएनए को बोलते हैं हेटेरोक्रोमैटिन। और बाकी का जो पूरा क्रोमोसोम का पार्ट है ये लाइट कलर का दिखाई देगा माइक्रोस्कोप के नीचे, और ये इजीली ट्रांसक्रिप्शन करेगा, तो इसको बोलते हैं एक्टिव डीएनए। इसका नाम क्या है? यूक्रोमैटिन। ये मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था। यूक्रोमैटिन इज एक्टिव क्योंकि उसका डीएनए लूज होता है, लूजली अटैच्ड होता है। हेटेरोक्रोमैटिन इज इनएक्टिव, साइलेंट म्हणजे इनएक्टिव, क्योंकि इसका डीएनए पैकेजिंग कैसा होता है? टाइट होता है। Is this clear? Is this clear everybody? चलो परफेक्ट। अभी आता है डीएनए रेप्लिकेशन। बहुत सारे बच्चों को ये टॉपिक से डर लगता है। I will explain it to you in a very simple manner. सबसे पहली बात, डीएनए रेप्लिकेशन मतलब क्या? रेप्लिकेशन मतलब खुद का कॉपी बनाना। क्यों बनाता है डीएनए खुद का कॉपी? क्योंकि उसके दो फंक्शंस होते हैं। सबसे पहला फंक्शन, डीएनए के वजह से ट्रांसक्रिप्शन होगा, डीएनए के वजह से ट्रांसलेशन होगा। आता ट्रांसक्रिप्शन आणि ट्रांसलेशन म्हणजे काय मैम? ट्रांसक्रिप्शन मतलब आरएनए बनाना और ट्रांसलेशन मतलब प्रोटीन बनाना। अगर हमारे बॉडी में अगर हमारे बॉडी में प्रोटीन्स नहीं बने तो उसके वजह से हमारी सेल डेथ होगी, हमारे सेल्स प्रॉपर फंक्शन नहीं करेंगे, जिसके वजह से हमारी बॉडी का डेवलपमेंट नहीं होगा। तो डीएनए का पहला फंक्शन क्या है? प्रोटीन्स बनाना। और दूसरा फंक्शन क्या है? खुद की कॉपी बनाना। क्योंकि हमारी बॉडी क्योंकि हमारी बॉडी क्या करती है? सेल रिपेयर करती है। आपको चोट लग गई, चोट लग गई तो उधर के सेल्स मर गए, अभी उधर नया सेल बनेगा, नया सेल बनेगा मतलब नया डीएनए बनाना पड़ेगा। तो डीएनए खुद का कॉपी भी बनाता है प्लस प्रोटीन्स भी बनाता है। Is this clear everybody? अभी आपका जो एमसीक्यू क्वेश्चन है जो सीईटी में आता है वो ये है कि डीएनए रेप्लिकेशन कौन से फेज में होता है। ये ग्यारहवीं के सेल डिवीजन चैप्टर में पढ़ा है आपने। डीएनए रेप्लिकेशन कौन से फेज में होता है? एस फेज में। सेल डिवीजन के चार फेजेस होते हैं, इंटरफेज।
और एम फेज। इंटरफेज में भी अलग अलग फेजेस आते हैं, G one phase, S phase, G two phase और फिर एम फेज आता है, करेक्ट। तो उसमें से ये जो एस फेज है, ये एस फेज के टाइम पे आपका डीएनए रेप्लिकेशन होता है। एस फेज के टाइम पे क्या आता है, आपका डीएनए रेप्लिकेशन होता है। अब बेसिकली वॉटसन और क्रिक ने हमको बताया था कि हमारा जो डीएनए स्ट्रैंड है it is anti parallel and it is complementary in nature. Anti parallel म्हणजे काय असतं, आपले डीएनएचे जे दोन स्ट्रँड आहेत ते असे अपोजिट डायरेक्शनमध्ये जातात आणि त्यांच्यामध्ये नेहमी कॉम्प्लिमेंटरी पेअरिंग असते. कॉम्प्लिमेंटरी पेअरिंग म्हणजे काय, adenine will always bind with thymine, guanine will always bind with cytosine. ऐसा क्यों, ये मैंने बताया है ऑलरेडी आपको सेल डिवीजन चैप्टर में और मेरे डिटेल वीडियोस में। तो डिटेल वाला वीडियोस जाके देखोगे तो आपकी लाइफ आसान हो जाएगी डीएनए रेप्लिकेशन की, ठीक है। फिर भी मैं इधर पे आपको एक ओवरव्यू देती हूँ। ये देखो, ये आपके ग्यारहवीं का सेल साइकिल है। Yes, Y chromosome has high heterochromatin. ये आपका सेल साइकिल है। सेल साइकिल के एस फेज में डीएनए रेप्लिकेशन होता है। तो एक्चुअली इधर क्या होता है वो हम देखेंगे। सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आपको ये टेबल के सारे एंजाइम्स का फंक्शन पता होना चाहिए, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। ओके चलो डन। ये इतना डिफिकल्ट टॉपिक नहीं है जितना बच्चों को डर लगता है। देखो सबसे पहले कौन सा एंजाइम है, फॉस्फोराइलेज एंजाइम। ओके ध्यान से देखना, इधर पे ही मैं ड्रॉ करके बताती हूँ आपको। ओके सबसे पहले अपना आता है फॉस्फोराइलेज एंजाइम। फॉस्फोराइलेज एंजाइम क्या करता है, देखो आपको आपको नया डीएनए बनाना है। आपको क्या करना है, नया डीएनए बनाना है। आपके पास ऑलरेडी एक डीएनए है, आपको इसकी दो कॉपी बनानी है। अभी डीएनए किससे बनता है, न्यूक्लियोटाइड से बनता है, यानी कि adenine, guanine, cytosine, thymine plus sugar plus nitrogen base plus phosphoric acid. DNA बनाने के लिए क्या क्या चाहिए, we need nucleotides. क्या चाहिए, न्यूक्लियोटाइड्स। अब ये न्यूक्लियोटाइड्स सेल में जब प्रेजेंट होते हैं तो इनएक्टिव फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। कौन से फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, इनएक्टिव फॉर्म में। सबसे पहला प्रोसेस हमको क्या करना पड़ेगा, इसको एक्टिवेट करना पड़ेगा। तो पहला एंजाइम जो हम यूज़ करते हैं फॉस्फोराइलेज, ये क्या करता है, हमारे इनएक्टिव न्यूक्लियोटाइड्स को एक्टिवेट करता है। चलो हमने न्यूक्लियोटाइड्स एक्टिव कर लिए। आपको खाना बनाना है, खाना बनाने से पहले भाजी काट के रखना पड़ेगा, तभी आप गैस चालू करोगे। तो हमने भाजी काट लिया, यानी कि हमने न्यूक्लियोटाइड्स को एक्टिवेट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, अब हमको एक डीएनए का सेम टू सेम दूसरा कॉपी बनाना है। हमारे पास ये जो एक डीएनए है, हमको इससे ही दूसरा कॉपी बनाना है ताकि हमको सेम डॉटर डीएनए मिले, ठीक है। अभी इसका कॉपी बनाने के लिए मुझे ओरिजिनल डीएनए की ज़रूरत लगेगी, क्योंकि अगर मुझे ओरिजिनल डीएनए की कॉपी बनानी है तो मुझे उसको देख के ही बनाना पड़ेगा।
तो ओरिजिनल डीएनए को मैं क्या करती हूँ, उसको यूज़ करती हूँ उससे कॉपी बनाने के लिए। तो ओरिजिनल डीएनए में हम क्या करते हैं, हल्का सा एक छोटा सा कट मारते हैं, क्योंकि आप डीएनए को कहीं से भी कट नहीं कर सकते। डीएनए के हर पार्ट में जीन्स प्रेजेंट होते हैं। अगर मैंने गलती से कोई इम्पोर्टेंट जीन कट कर दिया तो उसकी वजह से इम्पोर्टेंट फंक्शन ब्लॉक हो सकता है मेरे सेल का। तो मैं डीएनए का ऐसा सीक्वेंस ढूंढती हूँ, ऐसी जगह ढूंढती हूँ जहाँ का जीन फंक्शन ना करे, और वहाँ पे मैं डीएनए को कट मारती हूँ। इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ ओरिजिन। इसको क्या बोलते हैं हम? Point of origin. तो मैंने क्या किया बच्चों, मेरे पास ये डीएनए है, let me show it to you. See, I have this DNA, okay. मुझे इस डीएनए से डॉटर सेल्स बनाने हैं, तो मैं क्या कर रही हूँ, मैं इस डीएनए को यहाँ पे कट कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने कट मारा तो मुझे ये डीएनए कैसा दिखाई देगा, ऐसा ऐसा ये ओपन हो जाएगा, क्योंकि इधर पे मैंने इसको कट कर दिया है। तो अब ये डीएनए ऐसे ओपन हो गया। ओपन होने के बाद ये डीएनए कैसा दिख रहा है, ऐसे वाई शेप के जैसा दिख रहा है। तो इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं इन्वर्टेड वाई। क्या बोलते हैं इसको? इन्वर्टेड वाई, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, अब मैं इधर पे अपने जो मैंने न्यूक्लियोटाइड्स एक्टिव किए थे वो न्यूक्लियोटाइड्स में लेकर आऊँगी। पर उससे पहले हम क्या करेंगे, हमारे डीएनए के बीच का हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक करेंगे। देखो समझो यहाँ पे एडिनाइन है, यहाँ पे थाइमिन है, तो उसके बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड है। तो यहाँ पे जो बीच के हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं, मुझे पहले ये हाइड्रोजन बॉन्ड्स कट करने पड़ेंगे। तो मैं इधर पे एक एंजाइम छोड़ूंगी जो इस हाइड्रोजन बॉन्ड को धर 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 करके ब्रेक करेगा। इस एंजाइम का नाम क्या है? हेलिकेज। इस एंजाइम का नाम क्या है? हेलिकेज। जहाँ पे मैं डीएनए को कट करती हूँ, इस पॉइंट को क्या बोलते हैं? पॉइंट ऑफ ओरिजिन या फिर रेप्लिकॉन यूनिट। क्या बोलते हैं? पॉइंट ऑफ ओरिजिन या रेप्लिकॉन यूनिट। और मैंने ये बीच का हाइड्रोजन बॉन्ड्स कट कर दिया, एक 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 करके कट कर दिया। कौन सी एंजाइम की मदद से? हेलिकेज एंजाइम की मदद से। अब मेरा ये रास्ता साफ हो गया, अभी बॉन्ड सिर्फ आगे आगे प्रेजेंट है, इधर के हाइड्रोजन बॉन्ड्स गायब हो गए। अब मैं क्या करूँगी, अब ये डीएनए स्ट्रैंड्स वापस एक साथ आके चिपक ना जाए, मतलब ये वापस इसके साथ कॉइल ना हो जाए, इसीलिए इनके बीच का कॉइलिंग रोकने के लिए मैं इधर पे एक स्पेशल प्रोटीन लगा दूंगी। ऐसे दरवाज़ा आप खोलते हो, दरवाज़ा वापस बंद ना हो जाए, इसीलिए आप उस दरवाजे के आगे कुछ पत्थर रख देते हो या पीछे स्टॉपर लगा देते हो। तो ये जो ग्रीन कलर का मैंने प्रोटीन यूज़ किया, इधर देखो ये रेड कलर का, यहाँ पे मैं ऐसे कुछ प्रोटीन्स लगा देती हूँ। ये प्रोटीन्स क्या करेंगे, ये दोनों स्ट्रैंड को वापस एक साथ आने से मिलने से रोकेंगे। इस प्रोटीन को हम बोलते हैं एस एस बी पी, यानी सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन। ठीक है, परफेक्ट। अब हम क्या करेंगे, जब हम डीएनए का रेप्लिकेशन करेंगे तो उस टाइम पे देखो ये ना अपने चोटी जैसा दिख रहा है, लड़की की चोटी होती है ना वैसा, नीचे से जो खुले बाल है, अगर मैं उस चोटी को ऐसे खींचूंगी तो ऊपर के बाल टूटेंगे, मेरे रबर बैंड के जो ऊपर के बाल है वो टूट जाएंगे। समझो मैंने यहाँ पे रबर बैंड लगाया है तो जब मैं नीचे से चोटी को टाइट करूँगी तो ऊपर का डीएनए टाइट होगा, पर इतना टाइट ना हो जाए कि मेरा डीएनए टूट जाए, इसीलिए मैं यहाँ पे ऐसा एक कैप लगा के रखती हूँ। इस कैप को हम बोलते हैं टोपो आइसोमरेज एंजाइम। क्या बोलते हैं? टोपो आइसोमरेज एंजाइम, क्योंकि ये एंजाइम क्या करता है, मेरे डीएनए के अपर पार्ट में स्ट्रेस यानी कि प्रेशर बनने से रोकता है। Is this clear? Pressure बनने से रोकता है। ओके, आगे देखो क्या दिया है, इसको सुपर हेलिक्स रिलीजिंग एंजाइम बोलते हैं। अब इसके बाद मैं क्या यूज़ करूँगी, चार मॉलिक्यूल यूज़ करूँगी, RNA primase, RNA primer, DNA polymerase three and DNA ligase. क्या फंक्शन है इसका, ये देखो। आरएनए प्राइमेज क्या करता है, या आरएनए प्राइमर बनाता है। What is the function of RNA primer? RNA primer, RNA primer ये एक छोटा सा मॉलिक्यूल है, ये ऐसा एक छोटा सा मॉलिक्यूल है, it is a single stranded molecule जो आठ से दस न्यूक्लियोटाइड से बना है। किससे बना है? आठ से दस न्यूक्लियोटाइड से। ध्यान से देखो, मैंने ये डीएनए स्ट्रैंड्स को सेपरेट किया है। देखो अभी इसको मैं इधर आगे ड्रॉ कर रही हूँ, हाँ। मैंने ये डीएनए स्ट्रैंड के स्ट्रक्चर को सेपरेट किया है तो ये दिखने में ऐसा दिख रहा है, ठीक है। इसके जो भी बेसिस थे, इसके जो भी बेसिस थे ये ओपन हो गए हैं क्योंकि मैंने दोनों स्ट्रैंड के बीच का कॉइलिंग खोल दिया है, ठीक है। बीच बीच का जो हाइड्रोजन बॉन्ड था वो मैंने ब्रेक कर दिया, तो अभी इसके जो भी नाइट्रोजन बेसिस है वो ओपन है, मतलब इधर टी ए है तो इधर टी है, इधर जी है तो इधर सी है, ऐसा A T G C C G T A, ऐसा आपको कॉम्प्लीमेंट्री बेसिस दिखाई दे रहा है। अब मुझे नया स्ट्रैंड बनाना है, नया स्ट्रैंड बनाने के लिए मुझे कहीं से तो प्रोसेस स्टार्ट करना पड़ेगा, तो मैं आरएनए प्राइमर लेके आती हूँ। ये आरएनए प्राइमर क्या करता है, ये बराबर थ्री डैश एंड पे जाके चिपक जाता है, मतलब जहाँ पे आपका थ्री डैश एंड है, समझो ये मेरे डीएनए का थ्री डैश एंड है और ये मेरे डीएनए का फाइव डैश एंड है, तो यहाँ पे मेरा आरएनए प्राइमर आके चिपक जाएगा, ठीक है। आरएनए प्राइमर का खुद का डायरेक्शन क्या है, five dash to three dash, ये इसी डायरेक्शन में काम करता है, ओके। तो five dash to three dash. अब ये आरएनए प्राइमर जैसे ही आपके डीएनए के साथ चिपकेगा, अब ये आरएनए प्राइमर जैसे ही आपके डीएनए के साथ चिपकेगा, ये डीएनए पॉलीमरेज को सिग्नल भेज देता है। किसको सिग्नल भेजता है ये? डीएनए पॉलीमरेज थ्री को, कि आजा आजा, ऐसे सीटी मारता है, इधर आ इधर आ इधर आ, चलो अपने को नया स्ट्रैंड बनाने का है। डीएनए पॉलीमरेज को जैसे ही सिग्नल गया, डीएनए पॉलीमरेज क्या करेगा, एक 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 करके कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस ऐड करना स्टार्ट करेगा, और इधर पे आपका जो स्ट्रैंड सिंगल हो गया था, ये सिंगल से फिर से क्या हो जाएगा, डबल, यानी कि नया स्ट्रैंड बनना स्टार्ट हो जाएगा। और इस तरीके से आपको एक जो न्यू स्ट्रैंड मिलती है, इसको बोलते हैं लीडिंग स्ट्रैंड। क्या बोलते हैं इसको हम? लीडिंग स्ट्रैंड, क्योंकि आपको एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी। ये देखो ऐसे ऐसे आपका ये इधर पे आरएनए प्राइमर आया।
आरएनए प्राइमर की वजह से नया न्यूक्लियोटाइड ऐड हुआ और ये देखो स्ट्रैंड आगे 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 बनते जा रही है, ठीक है। अभी आपने पहले सिर्फ इतना पार्ट ओपन किया था तो आपने इसका कॉपी बनाया। अब यहाँ पे मैं फिर से हेलिकेज एंजाइम लेके आऊँगी और उससे फिर से आगे का हाइड्रोजन बॉन्ड तोड़ूंगी और आगे आगे ये प्रोसेस चलता रहेगा। जब तक मेरा पूरे डीएनए का कॉपी नहीं बन जाता तब तक हम इसका स्ट्रैंड ब्रेक करते रहेंगे, ठीक है। ओके चलो आगे देखते हैं। हाँ अब आगे देखते हैं अब क्या होगा। तो मेरा इधर पे कॉपी बनना स्टार्ट हो गया और मुझे जो फर्स्ट स्ट्रैंड मिल रही है that is my leading strand. अब सेकंड स्ट्रैंड के इधर पे भी मैं आरएनए प्राइमर लगाऊंगी, बट अब मेरा सेकंड स्ट्रैंड के साथ झोल क्या हो रहा है देखो इधर ध्यान से, मेरे सेकंड स्ट्रैंड के साथ झोल क्या हो रहा है, इधर पे पहले से फाइव प्राइम है तो इधर पे मेरा आरएनए प्राइमर इस डायरेक्शन में काम नहीं करेगा क्योंकि आरएनए प्राइमर फाइव के सामने फाइव नहीं आता। रुको तुमको दिखाई नहीं दे रहा होगा, वन सेकेंड। हाँ देखो प्रॉब्लम क्या हो रही है मेरे साथ, यहाँ पे मेरा फाइव प्राइम था और यहाँ पे मेरा थ्री प्राइम था। जहाँ पे थ्री प्राइम है उधर मैंने आरएनए प्राइमर लगाया, जहाँ पे मेरा थ्री प्राइम है उधर मैंने आरएनए प्राइमर लगा दिया, ठीक है। पर जहाँ पे मेरा फाइव प्राइम है इधर पे मैं आरएनए प्राइमर नहीं लगा सकती इसके सामने, इधर मुझे आरएनए प्राइमर ऐसे उल्टा लगाना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, ऐसे उल्टा लगाना पड़ेगा। तो समझो यहाँ पे मैंने आरएनए प्राइमर लगाया ऐसे उल्टा, तो ये आगे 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 स्ट्रैंड बनाएगा। फिर मतलब कैसे होता है पता है आपका, ये जो डीएनए स्ट्रैंड सेपरेट हुआ है ये लीडिंग वाला तो बन गया, ये लीडिंग वाला रेप्लिकेशन चालू है, मैं इसकी बात कर रही हूँ, ये सेकेंड स्ट्रैंड की बात कर रही हूँ। देखो इधर पे आपका फाइव प्राइम है, इधर पे ही मैं आरएनए प्राइमर लगा सकती हूँ क्या? नहीं लगा सकती। फाइव और फाइव ये साथ में काम नहीं कर सकते क्योंकि हमने क्या पढ़ा, डीएनए एंटी पैरेलल होता है, दोनों का डायरेक्शन अपोजिट होता है। तो अब ऐसे केस में मैं क्या करूँगी, आरएनए प्राइमर को मैं इधर लगाऊंगी क्योंकि इधर पे थ्री प्राइम है और आरएनए प्राइमर का फाइव प्राइम है। तो अब फाइव के सामने थ्री आया तो ये इस डायरेक्शन में न्यूक्लियोटाइड्स ऐड करेगा। अभी इधर पे आके ख़त्म हो गया मेरा न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस। तो अब मैं डीएनए को पीछे से फिर से ओपन करूँगी। अब समझो मैंने इधर पे डीएनए को फिर से ओपन किया, ठीक है, वन सेकेंड, समझो मेरा इतना लंबा डीएनए है, ठीक है, हाँ अभी यहाँ से मैं फिर से ओपन कर रही हूँ डीएनए को, यहाँ से मैं आगे से फिर से ओपन कर रही हूँ। तो अब मेरा आरएनए प्राइमर किधर लगेगा, अब मेरा नया वाला आरएनए प्राइमर किधर लगेगा बेटा, हाँ अब मेरा नया वाला आरएनए प्राइमर इधर लगेगा और ये इस तरफ डायरेक्शन बनाएगा। तो ये जो मेरे को छोटे छोटे पार्ट्स में न्यू स्ट्रैंड मिल रहे हैं इसको बोलते हैं ओकाजाकी फ्रेगमेंट। इसको क्या बोलते हैं, ओकाजाकी फ्रेगमेंट। क्या बोलते हैं इसको, ओकाजाकी फ्रेगमेंट। और ये स्ट्रैंड कैसे अटक अटक के बन रहा है, क्योंकि मुझे बार बार मल्टीपल आरएनए प्राइमर लगाना पड़ रहा है। क्या लगाना पड़ रहा है, मल्टीपल आरएनए प्राइमर, क्योंकि आरएनए प्राइमर का डायरेक्शन चेंज हो रहा है।
तो इस वजह से ये अटक अटक के जो स्ट्रैंड बनता है इसको हम बोलते हैं लैगिंग स्ट्रैंड। क्या बोलते हैं इसको हम? लैगिंग स्ट्रैंड, क्योंकि ये अटक अटक के बनता है। तो बाद में क्या करना पड़ेगा हमको, देखो हमारे सारे एंजाइम्स का फंक्शन हो गया, आरएनए प्राइमेज का फंक्शन हो गया, प्राइमर का हो गया, पॉलीमरेज थ्री का हो गया। अब आएगा डीएनए लाइगेज। ये डीएनए लाइगेज क्या करेगा, डीएनए लाइगेज से पहले एक्चुअली पॉलीमरेज वन आएगा। ये पॉलीमरेज वन क्या करेगा, जिधर जिधर मैंने एक्स्ट्रा आरएनए प्राइमर लगाया था ये एक्स्ट्रा आरएनए प्राइमर को निकाल देगा। जैसे ही आपका एक्स्ट्रा आरएनए प्राइमर निकल जाएगा, अभी इधर पे ये जगह एम्प्टी हो गई, अब मुझे इस एम्प्टी जगह पे कुछ तो भरना पड़ेगा। तो आपका डीएनए पॉलीमरेज वन आरएनए प्राइमर निकालता है और उधर पे ही नया डीएनटीपी ऐड कर देता है। बट समझो कभी ऐसे हम ऐसा स्ट्रैंड बना रहे बना रहे बना रहे और ऐसे बीच में एक छोटा सा गैप रह गया, तो इस गैप को कौन सील करता है? डीएनए लाइगेज। देखो DNA polymerase three, DNA polymerase three new statement बनाता है, डीएनए पॉलीमरेज वन आरएनए प्राइमर निकालता है और वहाँ पे नया न्यूक्लियोटाइड्स ऐड करता है। बट कभी कभी आरएनए प्राइमर निकलने के बाद थोड़ी सी जगह रह जाती है, दो न्यूक्लियोटाइड्स के बीच में एक छोटा सा गैप रह जाता है, होल रह जाता है। उस होल को सील कौन करता है? डीएनए लाइगेज। और लास्ट में डीएनए पॉलीमरेज टू पूरे डीएनए को चेक करता है कि सब कुछ बराबर कॉम्प्लीमेंट्री है कि नहीं, ए के साथ टी, जी के साथ सी, सब बराबर काम कर रहा है कि नहीं, सबका कॉम्प्लीमेंट्री पेयरिंग है कि नहीं, ये डीएनए पॉलीमरेज टू चेक करता है, हमारे फंक्शन को रिपेयर करता है और फाइनली हमारा डीएनए का डॉटर सेल्स, डॉटर कॉपी बन जाता है। और वो जो जितना भी स्ट्रैंड हमने कॉपी किया है वो ब्रेक होके हमको दो इक्वल डीएनए मिल जाता है। और जो डीएनए गायरेज है, ये डीएनए गायरेज हमारे डीएनए को फिर से ऐसा हेलिकल बना देता है। देखो डीएनए रेप्लिकेशन करने के लिए हमने हेलिकल स्ट्रक्चर को ओपन किया था, राइट। अभी रेप्लिकेशन होने के बाद मुझे ये ओपन स्ट्रक्चर को फिर से कॉइल करना पड़ेगा, तो कॉइलिंग के लिए कौन सा एंजाइम आता है? DNA gyrase. Is this clear everybody? तो ये देखो यहाँ पे आपको क्या मिल गए, ये आपका ओकाजाकी फ्रेगमेंट है और आपको मिल गई ये डॉटर सेल्स। अब ये डॉटर सेल्स में आपको क्या दिखाई देगा, इधर पे एक चीज़ ध्यान से देखो, ये आपका ओल्ड वाला डीएनए है, ये रेड वाला, और ये जो ऑरेंज वाला है ये नया स्ट्रैंड है। यानी कि जब भी डीएनए रेप्लिकेशन होता है उसमें से फिफ्टी परसेंट डीएनए ओल्ड होता है, फिफ्टी परसेंट डीएनए न्यू होता है, तो सिर्फ आधा डीएनए ओल्ड है, इसीलिए इस टाइप के रेप्लिकेशन को बोलते हैं सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन। और ये सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन किसने प्रूव किया था? मीसलसन एंड स्टाल ने, Matthew Meselson and Frankly Stahl ने ये एक्सपेरिमेंट प्रूव किया था with the help of equilibrium density gradient centrifugation technique. इस टेक्निक में से क्या क्या आता है एग्जाम में? सबसे पहला क्वेश्चन आता है किसने प्रूव किया सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन, तो आपका आंसर आएगा मीसलसन एंड स्टाल। कभी प्रूव किया? नाइनटीन फिफ्टी एट। कौन सा टेक्निक यूज़ किया? Equilibrium density gradient centrifugation technique. इसमें कौन सा ऑर्गेनिज्म यूज़ किया? E coli. Ma'am E coli क्यों यूज़ करते हैं?
क्योंकि ई कोलाई ट्वेंटी मिनट्स में डबल हो जाता है, तो ई कोलाई के अंदर जल्दी डीएनए रेप्लिकेशन होता है, ठीक है। ई कोलाई सेल्स के अंदर हमने कौन सा नाइट्रोजन डाला, एन फोर्टीन और एन फिफ्टीन, यानी light nitrogen and heavy nitrogen. और हमने क्या देखा, जब हमने हैवी नाइट्रोजन डाला तो इस ये नीचे जाके सेटल हो गया क्योंकि ये हैवी है। जब हमने लाइट नाइट्रोजन डाला तो ये थोड़ा सा ऊपर सेटल हुआ क्योंकि ये लाइट है। इसका बैंड आपको इधर मिल रहा है और लाइट नाइट्रोजन का बैंड आपको ऊपर मिल रहा है। तो जब आप दोनों मिक्स करोगे, दोनों का अगर मिक्सचर डीएनए आपको देखने का है तो आपको हाइब्रिड डीएनए इन दोनों के बीच में मिलेगा। मतलब इमेजिन करो ऐसा एक ट्यूब है, इधर पे आपको एन फिफ्टीन का बैंड मिल रहा है, इधर पे एन फोर्टीन का बैंड मिल रहा है, तो यहाँ पे बीच में आपको हाइब्रिड डीएनए मिलेगा। क्या मिलेगा? Hybrid DNA. और ये डीएनए आपका रेप्लिकेशन वाला डीएनए है। ये डीएनए आपका कौन सा है? रेप्लिकेशन वाला। यानी कि आपका डीएनए अंदर रेप्लिकेट कर रहा है, बट आपको कैसे पता चलेगा सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन हो रहा है कि पूरा डीएनए पेरेंट से ही आ रहा है? क्योंकि हमने एन फिफ्टीन को एन फोर्टीन के साथ मिक्स किया है। तो आपका अगर एन फोर्टीन भी यूज़ हो रहा है, मतलब कि डीएनए जो है वो अपने साइटोप्लाज्म में से भी सेल्स को यूज़ करता है, अपने साइटोप्लाज्म में से भी सेल्स को यूज़ करता है। इसका मतलब डीएनए रेप्लिकेशन सिर्फ मदर डीएनए से नहीं होता, बट उधर पे आपको दूसरे सेल्स भी इन्वॉल्व होते हैं और इसी टाइप के रेप्लिकेशन को बोलते हैं सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन। इसको ही क्या बोलते हैं हम? सेमी कंजर्वेटिव, यानी कि आधा डीएनए पुराना है और आधा डीएनए नया है। Is this clear everybody? चलो now next comes protein synthesis. अब आपका चैप्टर का इजी वाला पार्ट आ गया, जो भी डिफिकल्ट था वो आगे के पार्ट में था, अब ये पार्ट पूरा इजी है। सबसे पहले, और ये दसवीं का पार्ट है, आपके फर्स्ट चैप्टर में है। What is nitrogen इसलिए यूज़ किया है क्योंकि डीएनए में नाइट्रोजन बेस प्रेजेंट है, एडिनाइन, गुआनाइन, साइटोसिन, थाइमिन, इनमें नाइट्रोजन बेसेस है इसलिए नाइट्रोजन यूज़ किया है। सीसीएम क्लोराइड क्यों यूज़ किया है? क्योंकि सीसीएम क्लोराइड आपका हैवी है और न्यूट्रल कंपाउंड है, यानी कि ये सुक्रोज से बनता है, इसमें सुक्रोज शुगर वगैरह प्रेजेंट होती है, जो हमारे डीएनए के साथ इंटरफेयर नहीं करता, वो सिर्फ एक मीडियम प्रोवाइड करता है इकोलाई सेल्स को ग्रो होने के लिए, और मतलब एक ग्रेड प्रोवाइड करता है, एक लेवल बनाता है कि अगर इसके अंदर सेल्स ग्रो होंगे तो वो कैसे दिखेंगे। आपको इन डिटेल ये थियोरी नहीं आनी चाहिए, आपको इसमें से छोटे छोटे क्वेश्चन पूछेंगे कि किसने दिया, कब दिया, कौन सा टेक्निक यूज़ किया, कौन सा नाइट्रोजन यूज़ किया, वो पूछा जाएगा, ठीक है। ओके चलो, प्रोटीन सिंथेसिस ये सब आपने दसवीं में भी पढ़ा है, तो I will not take much of your time. Okay all right. अभी देखो प्रोटीन सिंथेसिस के बारे में हमको क्या पता है। सबसे पहली बात, आपका जो डीएनए है, ये डीएनए अलग अलग टाइप के आरएनए बनाता है, एमआरएनए, आरआरएनए, टीआरएनए। ये तीनों आरएनए को हम बोलते हैं नॉन जेनेटिक आरएनए। क्या बोलते हैं? नॉन जेनेटिक आरएनए, क्योंकि ये सिर्फ प्रोटीन बनाने में हेल्प करते हैं। तो जब अपने डीएनए से आरएनए बनता है तो उसको बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन, और जब इसी आरएनए से आपका प्रोटीन बनता है तो उसको बोलते हैं ट्रांसलेशन। अभी बच्चों को कन्फ्यूजन रहता है, पहले ट्रांसक्रिप्शन होता है कि ट्रांसलेशन होता है।
पहले ट्रांसक्रिप्शन होता है कि ट्रांसलेशन? तो देखो दोनों की स्पेलिंग में स्टार्टिंग के पांच लेटर सेम है। इधर पे एस के बाद सी आर आता है और इधर पे एस के बाद एल आता है। अभी ए बी सी डी में सी पहले आता है कि एल पहले आता है? सी पहले आता है। इसका मतलब C is, what is C? हाँ, what is C? C से ट्रांसक्रिप्शन और what is L? L से ट्रांसलेशन। तो इसका मतलब डीएनए से पहले ट्रांसक्रिप्शन होगा यानी आरएनए बनेगा और फिर ट्रांसलेशन होगा यानी कि प्रोटीन बनेगी। तो जब डीएनए से आरएनए और प्रोटीन बनता है, इस पूरे प्रोसेस को हम बोलते हैं सेंट्रल डॉगमा ऑफ लाइफ। और ये सेंट्रल डॉगमा का कॉन्सेप्ट हमको किसने दिया था? एफ एच सी क्रिक ने 1958 में। यस, लेकिन 1970 में दो और साइंटिस्ट आए, Temin and Baltimore. Temin and Baltimore, इन्होंने ना हमको एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी कि कभी-कभी कुछ वायरसेस के वजह से आपका एमआरएनए फिर से रिवर्स हो जाता है और वो सीडीएनए बन जाता है। क्या बन जाता है? सीडीएनए, यानी कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए, यानी ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस उल्टा हो जाता है। तो ये जो नया सेंट्रल डॉगमा है, ये जो नया सेंट्रल डॉगमा है, ये किसने दिया? टेमिन एंड बाल्टीमोर ने, कि हमेशा ज़रूरी नहीं है आपका ट्रांसक्रिप्शन आगे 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 ही होगा, आपका कभी-कभी ट्रांसक्रिप्शन रिवर्स हो जाता है वायरस के वजह से, जैसे कि H I V virus, retro virus, ribo virus etcetera. तो ऐसे टाइम पे फिर आपकी बॉडी में अलग-अलग डिजीज़ हो जाती है और इस ट्रांसक्रिप्शन को बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। तो ये किसने दिया था रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन का कॉन्सेप्ट हमको? टेमिन और बाल्टीमोर नाम के साइंटिस्ट। ठीक है, अभी देखो ट्रांसक्रिप्शन कैसे होता है। बेसिकली ट्रांसक्रिप्शन करना है मतलब क्या करना है, आपको आरएनए बनाना है। ठीक है, आपके पास आरआरएनए है, आपके पास टीआरएनए है, आपको एमआरएनए बनाना है, क्योंकि एमआरएनए के पास क्या होता है, अपने प्रोटीन का मैसेज होता है। तो हम क्या करते हैं, हमारा ये जो डीएनए है, ठीक है, ये डीएनए के पास प्रमोटर सीक्वेंस है, टर्मिनेटर सीक्वेंस है। इससे क्या पता चलता है अपने को, इतना बड़ा डीएनए है, इतना बड़ा डीएनए है अपने पास, इसमें से एग्जैक्टली हमको कौन सा एमआरएनए बनाना है। समझो इधर पे प्रोटीन नंबर वन का मैसेज है, इधर प्रोटीन नंबर टू का मैसेज है, इधर प्रोटीन नंबर थ्री का, इधर प्रोटीन नंबर फोर का। मुझे प्रोटीन नंबर टू बनानी है, तो मैं इसको या इसको जाके अटैक करूंगी तो मुझे मेरा प्रोटीन नहीं मिलेगा, मुझे प्रोटीन नंबर टू चाहिए। तो कैसे पहचान में आएगा कि प्रोटीन नंबर टू किधर प्रेजेंट है? क्योंकि उसके स्टार्टिंग में और उसके एंडिंग में कुछ स्पेशल सीक्वेंसेस होते हैं जिसको हम बोलते हैं promoter sequence and terminator sequence. यानी इससे पता चलता है कि आपको प्रोसेस इधर से स्टार्ट करना है और इधर पे आके स्टॉप करना है, क्योंकि आपको सिर्फ प्रोटीन नंबर टू चाहिए। ठीक है, अगर आपको पूरे डीएनए में से एक ही प्रोटीन बनानी है या उसके पास एक ही प्रोटीन की इंफॉर्मेशन है, तो ऐसे डीएनए को हम बोलते हैं मोनोसिस्ट्रॉनिक डीएनए। ऐसे डीएनए को हम क्या बोलते हैं? Monocistronic DNA. लेकिन अगर आपके डीएनए के पास एक ही डीएनए में बहुत सारे प्रोटीन्स की इंफॉर्मेशन है, तो ऐसे डीएनए को बोलते हैं पॉलीसिस्ट्रॉनिक डीएनए। क्या बोलते हैं ऐसे डीएनए को? Polycistronic DNA. अब मुझे प्रोटीन बनाना है, प्रोटीन बनाने के लिए मुझे एमआरएनए बनाना पड़ेगा, क्योंकि एमआरएनए के पास इंफॉर्मेशन है कौन सा प्रोटीन कैसे बनेगा, इसकी इंफॉर्मेशन। तो हमारा जो डीएनए होता है उस डीएनए के ये जो स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन यूनिट। प्रमोटर सीक्वेंस और टर्मिनेटर सीक्वेंस का काम समझा सबको, ये आपको बताता है कि इधर से प्रोसेस स्टार्ट करो, इधर पे प्रोसेस स्टॉप करो। अब इसके बाद ये जो बीच का स्ट्रक्चर है इसको बोलते हैं स्ट्रक्चरल जीन वाला पार्ट। क्या बोलते हैं इसको? Structural gene. इसका क्या काम है? ये स्ट्रक्चरल जीन में आपको दो स्ट्रैंड देखने मिलते हैं, एक टेम्पलेट स्ट्रैंड, एक coding strand. Basically coding strand का जो सीक्वेंस है ये आपके प्रोटीन का मैसेज है। किसका मैसेज है ये? प्रोटीन का मैसेज है। बट मुझे, मैं इसको काट के तो नहीं लेके जा सकती ना कि ये लो इससे प्रोटीन बना लो, फिर मेरा डीएनए ब्रेक हो जाएगा। मैं इसको कट नहीं करूँगी, मैं इसका कॉपी बनाऊंगी। तो इसका कॉपी किसको यूज़ करके बनाऊंगी मैं? ओरिजिनल स्ट्रैंड को। तो मैं कोडिंग स्ट्रैंड का कॉपी नहीं बनाऊंगी, क्योंकि कोडिंग स्ट्रैंड का कॉपी बनाऊंगी तो मुझे भलता ही कुछ स्ट्रैंड मिलेगा। समझो, देखो इधर देखो, सिंपल एग्जाम्पल देके समझाती हूँ। मुझे ये वाला एमआरएनए बनाना है, ए जी यू, ठीक है। मतलब ये किसके जैसा मैच कर रहा है? ये मेरे कोडिंग स्ट्रैंड के जैसा है, ए जी टी के जैसा। बस फ़र्क क्या है, M R N A single stranded है, तो इसके पास थाइमिन नहीं रहेगा। तो थाइमिन की जगह पे मैं क्या यूज़ करूँगी? यूरासिल यूज़ करूँगी। तो जिधर जिधर टी है उधर उधर पे क्या आएगा? यू आएगा, ठीक है। मुझे मेरे कोडिंग स्ट्रैंड के जैसा मेरा एम आर एन ए बनाना है, तो मेरा कोडिंग स्ट्रैंड किससे बना था? मेरे टेम्पलेट स्ट्रैंड से। तो अब मैं जब नया एमआरएनए बनाऊंगी वो भी मैं किससे बनाऊंगी? टेम्पलेट स्ट्रैंड से। तो आपका जो ओरिजिनल पेरेंट डीएनए होता है उसको टेम्पलेट स्ट्रैंड बोलते हैं। इस टेम्पलेट स्ट्रैंड को देख के ही आपका कोडिंग स्ट्रैंड बनता है। और मुझे कोडिंग स्ट्रैंड की कॉपी बनानी है तो वो भी मैं टेम्पलेट स्ट्रैंड को देख के ही बनाऊंगी। अरे जैसे कि सिंपल सी बात है, तुमको कोई कपड़ा अच्छा लगा आपके फ्रेंड का, तो आप अपने फ्रेंड का कपड़ा नहीं चुराते ना कि मेरे को तेरी ड्रेस अच्छी लगी तू दे दे। आप अपने फ्रेंड के उसी टेलर के पास जाते हो जिधर से उसने कपड़ा सिलाया है। आपको उसका कपड़ा अच्छा लगा है, आपको सेम कपड़ा सिलवाना है, तो आप अपनी फ्रेंड को बोलोगे क्या तू सिल के दे? नहीं ना। तो ये देखो, ये देखो, ये आपका टेलर है, ये आपका क्या है? टेलर है। ये आपकी फ्रेंड का कपड़ा है और आपको भी सेम कपड़ा चाहिए, तो आप फ्रेंड से मांगोगे कि टेलर से मांगोगे? आप टेलर को बोलोगे ना मुझे सेम कपड़ा स्टिच करके दो जैसे आपने मेरी फ्रेंड को दिया है। तो tailor is our template strand, जिसको देख के हम अपना एमआरएनए बनाते हैं उसको बोलते हैं template strand. Is this clear everybody? Is this clear? Okay, अभी तो ध्यान से देखो। हम्म, आपका ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस कैसे होता है? आपका ये प्रमोटर सीक्वेंस है और इधर पे आपका टर्मिनेटर सीक्वेंस प्रेजेंट है। ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस करने के लिए हमको कुछ एंजाइम चाहिए होते हैं। जैसे पहला एंजाइम होता है आरएनए पॉलीमरेज।
आरएनए पॉलीमरेज के साथ एक रो फैक्टर होता है, यानी कि एक सिग्मा फैक्टर प्रेजेंट रहता है, ये आगे टर्मिनेशन करने में हेल्प करेगा। तो आपका आरएनए पॉलीमरेज आपके प्रमोटर सीक्वेंस के पास जाता है और उधर से ये नया एमआरएनए का कॉपी बनाना स्टार्ट कर देता है। मतलब आप टेलर के पास गए, आपने उसको ड्रेस पीस दिया और आपने उसको बोला मेरे लिए ड्रेस सिलना स्टार्ट करो, ठीक है। तो आपका जो टेलर है वो आपका ये नया ड्रेस बनाना स्टार्ट कर रहा है, दिस इज़ योर आरएनए, ठीक है। स्टार्टिंग में जब ये आरएनए बनता है तो ये इम्प्योर होता है। क्या होता है? इम्प्योर, इसीलिए इसको प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? Primary transcript. आप इसको डायरेक्ट एमआरएनए नहीं बोलते, इसको हम प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बोलते हैं, या इसका दूसरा नाम क्या है? यस एवरीबॉडी, इसका दूसरा नाम क्या है? हेट्रोजीनस न्यूक्लियर आरएनए। क्या है इसका दूसरा नाम? Heterogeneous nuclear RNA. तो आपका जो एमआरएनए बन रहा है इट इज़ नॉट प्योर, हम उसको प्राइमरी ट्रांसक्रिप्ट बोलते हैं या इसको हेट्रोजीनस न्यूक्लियर आरएनए बोलते हैं। हम इसकी कॉपी बना के ले लेते हैं। हम क्या करते हैं, इसका पूरा कॉपी बना के ले लेते हैं। जैसे ही अपने को ये आरएनए मिला तो आपका टर्मिनेटर सीक्वेंस आ जाता है, आपके एंजाइम को पता चल जाता है कि चलो भाई लोग इधर तक ही हमको एमआरएनए बनाना था, तो यहाँ पे आके आपका प्रोसेस स्टॉप हो जाता है, यानी ट्रांसक्रिप्शन डन। ट्रांसक्रिप्शन का काम क्या हुआ इधर पे, ख़त्म हो गया, ठीक है। अब इधर ध्यान से देखो, हमने जो एमआरएनए बनाया है, लुक here very carefully, ये आपका एमआरएनए जो बना है ये एमआरएनए इम्प्योर है। क्या है ये एमआरएनए? इम्प्योर है, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं? Primary transcript. इसको हमको प्योर बनाना पड़ेगा, यानी कि इसकी प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी। इसको हम डायरेक्ट नहीं भेज सकते प्रोटीन बनाने के लिए, हमको इसका क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा डेंटिंग पेंटिंग और प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी। अब वो प्रोसेसिंग कैसे करते हैं हम? ये इम्प्योर क्यों होता है मैम? क्योंकि इसके पास नॉन कोडिंग सीक्वेंस होते हैं लाइक इंट्रॉन्स। ये आपके नॉन कोडिंग सीक्वेंस है, मतलब नॉनसेंस कोडॉन्स है, जिसके पास कोई जेनेटिक इन्फॉर्मेशन नहीं है, जिसके पास कोई जेनेटिक इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है, वो वाला पार्ट हमको कट करके निकालना है। क्योंकि जब मैं प्रोटीन बनाऊंगी ना बेटा, तो ये मेरा जो बीच वाला इम्प्योर वाला पार्ट है ये बार बार बीच में आएगा और मेरे प्रोसेस को स्टॉप करेगा। तो मेरा जो इम्प्योर आरएनए है, मेरा जो इम्प्योर आरएनए है, मैं इसको प्योर करूंगी। और प्योर कैसे करते हैं अपन किसी भी चीज़ को, उसमें से अनवांटेड कचरा निकाल देते हैं। तो जो अनवांटेड नॉन कोडिंग सीक्वेंस है उसको मैं निकाल दूंगी। कैसे निकालूंगी? आरएनए स्प्लाइसिंग करके। कैसे करूंगी? RNA splicing. स्प्लाइसिंग मतलब क्या होता है? कटिंग करके। तो जो नॉन कोडिंग सीक्वेंस था उसको मैंने कट किया और मैंने सिर्फ कोडिंग सीक्वेंसेस को एक साथ ज्वाइन किया, और अब मुझे जो आरएनए मिला ये मेरा प्योर आरएनए है, और इसको हम बोलते हैं एमआरएनए। क्या बोलते हैं इसको हम? एमआरएनए। Is this clear? जब हम कटिंग करते हैं तो आगे और पीछे हमारे इम्प्योर आरएनए के स्टार्टिंग में और एंडिंग में।
एक कैप ऐड करते हैं और एक टेल ऐड करते हैं ताकि हमारा डीएनए, ये जो आरएनए है ये बीच में से ब्रेक ना हो जाए, ठीक है, ये बीच में से ब्रेक ना हो जाए, इसीलिए हम आ-, आगे और पीछे एक कैप और एक टेल ऐड करते हैं। कैप कौन सा ऐड करते हैं, ये सीईटी क्वेश्चन में आता है, गुआनोसिन, मिथाइलेटेड गुआनिन ट्राइफॉस्फेट, ये कैप ऐड करते हैं। और टेल कौन सा ऐड करते हैं, एडिनाइन वाला टेल ऐड करते हैं। कौन सा टेल ऐड करते हैं, एडिनाइन वाला टेल, ठीक है। तो जिसके वजह से आपका एमआरएनए सेफ रहता है, मतलब आप उसको आगे हेलमेट पहना देते हो, नीचे पैर में शूज़ पहना देते हो और फिर बीच में से उसको कट करना स्टार्ट करते हो। तो ये उसका कैप है, ये उसका शूज़ है, यानी कि टेल है, और फिर बीच में से आप उस आरएनए को प्योर कर रहे हो और फाइनली आपको आपका जो प्योर आरएनए मिलता है, अब ये आरएनए आपके न्यूक्लियस से बाहर आ जाता है। ये देखो, ये आपका सेल है, ये आपका न्यूक्लियस है, ठीक है। ध्यान से देखो, आपको एग्जाम में आता है कि ट्रांसक्रिप्शन किधर होता है, ट्रांसक्रिप्शन किधर हो रहा है, what is the site of transcription. Transcription nucleus के अंदर होता है, क्योंकि डीएनए न्यूक्लियस के अंदर है। इधर से आपका आरएनए बनेगा और ये आरएनए प्योर होने के बाद ही आपके न्यूक्लियस से बाहर आएगा। तो ट्रांसक्रिप्शन किधर हो रहा है, ट्रांसक्रिप्शन किधर हो रहा है, न्यूक्लियस में। और ये आरएनए जो बाहर आ गया, now this RNA is out of the nucleus, किधर बाहर आया मैम, साइटोप्लाज्म में आया। तो अब ये साइटोप्लाज्म में आके क्या बनाएगा, प्रोटीन बनाएगा। तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, ट्रांसलेशन। तो ट्रांसलेशन किधर होगा, साइटोप्लाज्म में, और ट्रांसक्रिप्शन किधर होगा, न्यूक्लियस में। Is this clear everyone, is this part clear everyone? Transcription होता है न्यूक्लियस में, ट्रांसलेशन होता है साइटोप्लाज्म में। सबको इतना क्लियर है? ठीक है। तो मैसेंजर आरएनए कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, न्यूक्लियस में प्रोड्यूस होता है। अब जेनेटिक कोड के बारे में देखो आपको क्या बताया गया है। कुछ साइंटिस्ट ने मिलके, ये जो साइंटिस्ट हैं इनमें से एक एमसीक्यू फिक्स आएगा। कुछ साइंटिस्ट ने मिलके हमको ये बताया कि हमारे डीएनए के ऊपर ये जो अलग-अलग कोड वर्ड्स होते हैं, ये कोड वर्ड्स कैसे बने, किसने दिए, इसका क्या फंक्शन होता है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो सबसे पहले यनोव्स्की एंड साराभाई नाम के जो साइंटिस्ट थे 1964 में, इन्होंने हमको बताया कि हमारी जो प्रोटीन इन्फॉर्मेशन है, हमारे बॉडी में कौन सा प्रोटीन कब बनेगा, इसका इन्फॉर्मेशन किसके पास होता है, न्यूक्लियोटाइड के पास। न्यूक्लियोटाइड मतलब क्या, डीएनए। ओके। फिर जी गमेव नाम के साइंटिस्ट थे, इन्होंने क्या बोला कि आपका जो प्रोटीन कोड है, आपका जो जेनेटिक कोड है, वो शायद ट्रिपलेट है। ट्रिपलेट मतलब क्या बेटा, मतलब तीन नाइट्रोजन बेस से बना। क्योंकि देखो नेचर में हमारे पास चार नाइट्रोजन बेस है, ए जी सी टी। अगर एक नाइट्रोजन बेस से एक प्रोटीन बनता है तो सिर्फ चार प्रोटीन्स मिलता।
बट चार प्रोटीन से अपना कुछ नहीं होने वाला, मतलब चार अमीनो एसिड से कुछ नहीं होने वाला। नेचर में कितने अमीनो एसिड्स है? ट्वेंटी अमीनो एसिड्स है जो हम यूज़ करते हैं। बाकी जो दो अमीनो एसिड्स है वो रेडियो एक्टिव है, वो हम यूज़ नहीं करते। हमको ट्वेंटी अमीनो एसिड बनाना है, तो फर्स्ट वाला मेथड चलेगा क्या? नहीं। अगर हम इन दोनों का कॉम्बिनेशन बनाते हैं, ए को जी के साथ, ए को सी के साथ, ए को टी के साथ, फिर जी को सी के साथ, फिर जी को टी के साथ, ऐसे अलग अलग अगर मैं कॉम्बिनेशन बनाऊँ, दो दो का कॉम्बिनेशन बनाऊँ, तो भी मुझे कितना अमीनो एसिड मिलेगा? सोलह। अभी भी मेरे को चार कम पड़ रहा है, है ना। आपके घर पे मेहमान आते हैं तो कभी भी आप थोड़ा खाना एक्स्ट्रा बनाते हो, कभी आप खाना कम नहीं बनाते हो। वैसे ही मुझे अमीनो एसिड बनाना है तो मैं थोड़ा सा अमीनो एसिड एक्स्ट्रा बनाऊंगी तो चलेगा, बट कम नहीं पड़ना चाहिए। तो हमने क्या किया, हमने ये चार नाइट्रोजन बेसिस का तीन तीन का ग्रुप बनाया और उससे हमको टोटल कितना अमीनो एसिड मिला? सिक्सटी फोर अमीनो एसिड मिला। इसमें से सिर्फ सिक्सटी वन अमीनो एसिड यूज़ होता है, बाकी तीन अमीनो एसिड आपका स्टॉप कोडॉन है, यानी कि वो किसी काम का नहीं है, वो सिर्फ रिएक्शन को स्टॉप करता है। ओके, तो गमेव ने सजेस्ट किया कि आपका जो जेनेटिक कोड है वो ट्रिपलेट कोड होगा, बट इसको प्रूव किसने किया? एफ एच सी क्रिक ने। एफ एच सी क्रिक ने क्रिप्टोगैम टेक्निक की मदद से ये प्रूव किया कि जेनेटिक कोड हमारा ट्रिपलेट कोड है। क्रिप्टोगैम मतलब क्या होता है? Study of chromosome, study of DNA. Okay, Nirenberg और मैथी ने, इन्होंने सबसे पहले आर्टिफिशियल एमआरएनए बनाया फ्रॉम यूरासिल। आर्टिफिशियल एमआरएनए मतलब क्या होता है? हमने नेचुरल एमआरएनए के बारे में तो सुना है जो डीएनए से बनता है। What is artificial mRNA? जो हम लैब में सिंथेसाइज करते हैं। ये आर्टिफिशियल एमआरएनए कैसे बनाते हैं, इसका टेक्निक किसने बताया? डॉक्टर हरगोबिंद खुराना ने, इसीलिए इनको नोबेल प्राइज मिला। और सेवेरा ओखो ने, इन्होंने दो दो नाइट्रोजन बेस का कॉम्बिनेशन यूज़ किया और उसकी मदद से इंडिपेंडेंट आरएनए बनाया। और इंडिपेंडेंट आरएनए को यूज़ करके आप कैसे अलग अलग प्रोटीन्स बना सकते हो, ये निरेनबर्ग, मैथी और ओखोआ ने मिल के 64 कोडॉन्स का हमको ये डिक्शनरी दिया। तो ये डिक्शनरी किसने दिया है? निरेनबर्ग, मैथी एंड ओखोआ। किसने दिया है? निरेनबर्ग, मैथी एंड ओखोआ। तो ये तीन साइंटिस्ट ने मिलके हमारी लाइफ थोड़ी सी आसान कर दी और इन्होंने हमको जेनेटिक कोड की dictionary the. Is this clear everybody? No, shift mutation and cryptogram method is not same. Okay, alright. अब आगे देखो आपको क्या दिया, ये पूरा थ्योरी में जो दिया है मैंने वो आपको उसमें पॉइंटर्स के फॉर्म में बता दिया है। अभी जेनेटिक कोड के कुछ कैरेक्टर्स होते हैं, इसमें से एक क्वेश्चन कंपलसरी आपको बोर्ड्स में आएगा, ठीक है। What is what are the characters of genetic code? सबसे पहले कैरेक्टर क्या होता है? Genetic code is a triplet code. Triplet code यानी तीन नाइट्रोजन बेस से आपको एक अमीनो एसिड मिलेगा। Genetic code has distinct polarity. आपको पूरा टेबल नहीं पढ़ना है, आपको सिर्फ स्टार्ट कोडॉन का कोड पढ़ना है और स्टॉप कोडॉन, यानी कि आपको इसमें से कौन से कौन से सीक्वेंस याद रखने हैं, एक ए यू जी वाला।
ए यू जी, यानी कि ये वाला याद रखना है और ये तीन स्टॉप कोडॉन याद रखने हैं, बस आपको पूरा टेबल नहीं पढ़ना है, ठीक है। ओके, सो जेनेटिक कोड का पहला कैरेक्टर कि तीन जेनेटिक कोड से एक अमीनो एसिड मिलता है। दूसरा कैरेक्टर, जेनेटिक कोड हमेशा फाइव डैश टू थ्री डैश के डायरेक्शन में ही हम रीड करते हैं। तीसरा, इट इज़ नॉन ओवरलैपिंग, यानी ए यू जी के ऊपर इधर कोई ए नहीं रहेगा, ऐसा नॉन ओवरलैपिंग नहीं देखने को, ओवरलैपिंग देखने को नहीं मिलता। जेनेटिक कोड इज कॉमालेस, यानी आपके जेनेटिक कोड्स के बीच में कभी भी कोई पंक्चुएशन मार्क नहीं आएगा, नहीं तो zero marks. Genetic code is degeneracy and genetic code is universal. Universal यानी कि सेम स्पीशीज के ऑर्गेनिज्म में आपको हर इंडिविजुअल में सेम जेनेटिक कोड देखने को मिलता है। जेनेटिक कोड हैज डीजेनरेसी मतलब क्या होता है? Usually single amino acid is encoded by single codon, but some amino acids are encoded by more than one codon. मतलब क्या बोला गया है, ये टेबल देखो, जेनेटिक कोड हैज डीजेनरेसी, इसका मतलब क्या है मैम? इसका मतलब एक ही अमीनो एसिड आपको दो अलग अलग कोडॉन से मिल रहा है। ये देखो, ये भी सेरीन बना रहा है, ये भी सेरीन बना रहा है, ये भी सेरीन बना रहा है, तो आपका ये अमीनो एसिड आपको अलग अलग कोडॉन से मिल रहा है। इसको बोलते हैं डीजेनरेसी। इसको क्या बोलते हैं? डीजेनरेसी। और नॉन एम्बिगस नेचर क्या होता है? नॉन एम्बिगस नेचर यानी कि अगर ये कोडॉन सेरीन बना रहा है तो ये कोडॉन कोई दूसरा अमीनो एसिड नहीं बनाएगा। अगर ये कोडॉन प्रोलीन बना रहा है तो इससे आपको कोई दूसरा अमीनो एसिड नहीं मिलेगा। इसको बोलते हैं नॉन एम्बिगस नेचर। मतलब हर कोडॉन से आपको फिक्स अमीनो एसिड मिलता है, हर कोडॉन से आपको फिक्स एसिड मिलता है, अमीनो एसिड मिलता है। तो एक ये वाला प्रॉपर्टी और एक ये वाला प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, इनिशिएशन कोडॉन और टर्मिनेशन कोडॉन क्या होता है? जैसे घर में हिंदूज में घर में जब भी कुछ नया काम होता है या कुछ अच्छा काम होता है तो हम हमेशा गणपति बप्पा की पूजा के साथ स्टार्ट करते हैं। वैसे आप कोई भी प्रोटीन बनाओ, आपका first amino acid first codon कौन सा रहेगा? ए यू जी। और लास्ट कोडॉन कौन सा रहेगा? ये तीन में से कोई भी एक स्टॉप कोडॉन। अगर आपने अपना प्रोटीन ए यू जी से स्टार्ट नहीं किया तो वो प्रोटीन एबनॉर्मल प्रोटीन माना जाएगा और उसको हमारा बॉडी एक्सेप्ट नहीं करेगा और रिजेक्ट कर देगा। Is this clear everyone? ठीक है, ओके चल। और कोडॉन और एंटीकोडॉन क्या होता है? आपका ये एम आर एन ए है, ये जब टी आर एन ए के साथ बाइंड करता है तो इनके जो कॉम्प्लीमेंट्री कोडॉन्स है, एम आर एन ए के कोड वर्ड को कोडॉन बोलते हैं और इस ये जिसके साथ मैच करेगा उसको एंटीकोडॉन बोलते हैं। ठीक है, ओके। अभी ये क्वेश्चन देखो क्या दिया है और इसको सॉल्व करना, दिस इज योर होमवर्क। ये मैंने अपने वीडियो में बताया है। आंसर सेकंड क्यों आएगा वो देखना, ठीक है। ओके, म्यूटेशन और जेनेटिक कोड में क्या बताया गया है? Mutation is nothing but it is a sudden change. Mutation is nothing but it is a sudden change, यानी आपका डीएनए जब अचानक से चेंज होता है तो उसको म्यूटेशन बोलते हैं। और अगर एक एक भी कोडॉन चेंज हुआ तो उसके वजह से बाकी के सारे कोडॉन में हमको बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं। इधर से देखो, इधर से मैंने क्या किया, मैं ए सी और जी गायब कर रही हूँ, मतलब मैं एक एक करके यहाँ से एक एक सीक्वेंस उड़ा रही हूँ। पहले मैंने ए वाला सीक्वेंस उड़ा दिया तो आपके बाकी के सीक्वेंस आगे आगे शिफ्ट हो गए, इसको शिफ्ट म्यूटेशन बोलते हैं, फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन, जिसके वजह से मेरा पूरा का पूरा सीक्वेंस ही बदल गया। पहले मेरा कोड वर्ड था ए सी जी, मैंने ए हटा दिया तो ये वाला सी इधर आ गया, ये वाला जी इधर आ गया और आगे का सी इधर आ गया। तो अब मेरा कोड वर्ड क्या बन गया, सी जी सी। मतलब ये तो वही बात हुई, आपका मोबाइल का पासवर्ड आप वन जीरो जीरो की जगह वन जीरो नाइन दबा देते हो तो लॉक खुलेगा क्या? नहीं खुलेगा, कुछ भलता ही खुलेगा। सो, वैसे ही अगर म्यूटेशन हो रहा है तो हमारे कोड वर्ड्स का सीक्वेंस चेंज हो जाता है, जिसके वजह से कुछ तो अनवांटेड प्रोटीन फॉर्म हो जाती है। This is frame shift mutation. What is T R N A adapter molecule? देखो अमीनो एसिड ना, ये आपका सेल है, ये आपका न्यूक्लियस है, ये आपका एम आर एन ए है। एम आर एन ए को क्या काम दिया है? प्रोटीन बनाने का काम दिया है, ठीक है। अब ये प्रोटीन बनाने के लिए ये पहले राइबोसोम के पास जाके बैठता है एम आर एन ए, और राइबोसोम जो है ये किसको मैसेज देता है? ये टी आर एन ए को मैसेज देता है, क्योंकि अमीनो एसिड खुद चल के राइबोसोम तक नहीं आ सकती, उसको कौन लेके आएगा? टी आर एन ए लेके आएगा। इसीलिए टी आर एन ए को हम क्या बोलते हैं? अडेप्टर मॉलिक्यूल बोलते हैं। टी आर एन ए के अलग अलग पार्ट्स का फंक्शन क्या है, ये आपको इलेवेंथ स्टैंडर्ड में था, ठीक है। सबसे पहली बात, टी आर एन ए के पास कौन सा आर्म प्रेजेंट होता है, ये देखो यहाँ पे आपका अमीनो एसिड अटैचमेंट साइट है, यहाँ पे आपका एक्सेप्टर आर्म है। यहाँ पे पहले आपका अमीनो एसिड रिकॉग्नाइज होता है कि ये अमीनो एसिड लेके जाना है कि कौन सा अमीनो एसिड लेके जाना है, फिर एक्सेप्टर आर्म उसको अपने साथ बाइंड करने में हेल्प करता है, और डी आर्म और टी साई सी आर्म ये हमारे टी आर एन ए के स्ट्रक्चर को स्टेबिलिटी देते हैं, और एंटीकोडॉन आर्म आपके एम आर एन ए के साथ बाइंड कर, बाइंड करता है। किसके साथ बाइंड करता है? एम आर एन ए के साथ। तो these are four different functions जिनका अलग अलग आपको, फोर डिफरेंट स्ट्रक्चर जिनका अलग अलग फंक्शन आपको बताया गया है। Yes yes everybody, okay. Next आता है translation process. Now this is my favourite process. क्या है मैम ट्रांसलेशन प्रोसेस में? ओके, इसमें से अभी ना आपको क्वेश्चन क्या आता है, ये वाला पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है कि ट्रांसलेशन के लिए क्या क्या चाहिए। आपको प्रोटीन बनाना है, प्रोटीन बनाने के लिए क्या क्या चाहिए? सबसे पहले अमीनो एसिड चाहिए। अमीनो एसिड का मैसेज किसके पास है? एमआरएनए के पास। अमीनो एसिड लेके कौन आएगा? टीआरएनए लेके आएगा। किधर लेके आएगा? राइबोसोम के पास। ऐसे ही प्रोटीन बन जाएगा क्या? नहीं, हमको एनर्जी ज़रूरत पड़ेगी, हमको मैग्नीशियम आयंस भी लगेंगे और एंजाइम्स की ज़रूरत भी पड़ेगी। तो ट्रांसलेशन प्रोसेस कैसे होता है, ध्यान से देखो। आपके पास दो राइबोसोम के सब यूनिट होते हैं, एक लार्ज सब यूनिट और एक स्मॉल सब यूनिट। इन दोनों के बीच में आपका एमआरएनए रहता है, जिसके पास आपके प्रोटीन का मैसेज होता है, और इसके ऊपर ही आपका अमीनो एसिड अटैच होने वाला है, जिससे आपके आगे प्रोटीन की चेन बनने वाली है। सबसे पहले आपका जो एमआरएनए है, ये एमआरएनए आपके स्मॉल सब यूनिट के साथ आके जुड़ता है। स्मॉल सब यूनिट चेक करता है कि ये एमआरएनए बराबर है कि नहीं है। जैसे ही आपके स्मॉल सब यूनिट को एयूजी मिल जाएगा, ये सिग्नल भेजेगा लार्ज सब यूनिट को कि आ जाओ आ जाओ, इधर पे सब क्लियर है, रास्ता क्लियर है, चलो प्रोटीन बनाते हैं। तो आपका स्मॉल सब यूनिट का मैसेज लार्ज सब यूनिट के पास जाता है, लार्ज सब यूनिट एमआरएनए के ऊपर आके बैठ जाता है। अब आपका जो भी प्रोटीन का प्रोसेस होगा वो इसके बीच में होगा, लार्ज सब यूनिट और स्मॉल सब यूनिट के बीच में होगा। तो इन दोनों को, ये दोनों सब यूनिट को एक साथ पकड़ के कौन रखता है? मैग्नीशियम आयन। कौन पकड़ के रखता है? मैग्नीशियम आयन, ठीक है। तो ये देखो, ये आपका टीआरएनए मॉलिक्यूल है। हमेशा याद रखो, जो आपका फर्स्ट टीआरएनए होता है ना, उसके पास by default methionine amino acid ही रहेगा। कौन सा अमीनो एसिड रहेगा? मिथियोनिन, क्योंकि मिथियोनिन अमीनो एसिड का कोडवर्ड क्या है? एयूजी। और आपका रिएक्शन हमेशा किसके साथ स्टार्ट होना चाहिए? एयूजी के साथ स्टार्ट होना चाहिए। Is this clear everybody? Okay, all right. Nilesh Mishra, बेटा फाइव सिक्स सेवन वाला चैप्टर मुझे पहले करना चाहिए, ऐसा आपको लगता है, लेकिन उन चैप्टर्स का वेटेज इतना ज़्यादा नहीं है कि उन चैप्टर्स को इतना इंपॉर्टेंस दिया जाए। जो chapter understanding point of view से इंपॉर्टेंट है, जिनका वेटेज ज़्यादा है, जिनका नीट में इंपॉर्टेंस ज़्यादा है, जिनका सीईटी में इंपॉर्टेंस ज़्यादा है, पहले मैं वही चैप्टर्स कवर करूँगी। ओके, ऑल राइट। तो इधर देखो आगे क्या दिया है, ये आपका टीआरएनए है। टीआरएनए के पास हमेशा फर्स्ट अमीनो एसिड कौन सा होता है? मिथियोनिन। मैं बार बार बोल रही हूँ, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है, which is the first amino acid which is present in tRNA? Methionine, ठीक है। उसके बाद क्या दिया है, आपका फर्स्ट टीआरएनए आया ना, तो ये फर्स्ट टीआरएनए कौन से साइट पे आता है? ये आपका जो लार्ज सब यूनिट है, इसके पास तीन साइट होता है। एक होता है ए साइट, एक होता है पी साइट और एक होता है ई साइट। ए साइट पे टीआरएनए आता है, ये टीआरएनए आया अपने साथ अमीनो एसिड लेके आया, ये आपके पी साइट वाले अमीनो एसिड के साथ बॉन्ड बनाता है और फिर ये टीआरएनए खाली हो जाता है क्योंकि इनके बीच का बॉन्ड ब्रेक हो जाता है। तो अब ये टीआरएनए इधर चला जाता है और ये बाहर जाके रिसाइकल हो जाता है और हमको बदले में क्या मिलता है, हमको बदले में ये दोनों अमीनो एसिड्स का बॉन्ड मिलता है। और ऐसे देखते देखते देखो, पुराना टीआरएनए बाहर चला जाएगा, नया टीआरएनए आएगा, बॉन्ड बनाएगा, पुराना टीआरएनए बाहर चला जाएगा, नया टीआरएनए आएगा, इनके बीच में बॉन्ड बनेगा और ऐसे देखते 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 आपको आपका प्रोटीन मिल जाएगा। जैसे ये रिएक्शन एंड में पहुंच जाता है, यहाँ पे आपका स्टॉप कोडॉन आ जाता है। क्या आ जाता है? Stop codon. तो जैसे ही ये टीआरएनए एकदम एंड में पहुंच जाता है, आपका प्रोसेस स्टॉप हो जाता है। यहाँ पे आपका अब स्टॉप कोडॉन के पास कोई अमीनो एसिड नहीं है, तो यहाँ पे ये आपका रिलीज फैक्टर आ जाता है। क्या आ जाता है? रिलीज फैक्टर। और ये आके पूरे प्रोसेस को स्टॉप कर देता है। आपके राइबोसोम्स रिसाइकल हो जाते हैं। ध्यान से सुनो आप, सिर्फ राइबोसोम रिसाइकल होते हैं, सारे एंजाइम्स रिसाइकल होते हैं। एमआरएनए कभी रिसाइकल नहीं हो जाता, ये डिस्ट्रॉय हो जाता है। क्या हो जाता है? डिस्ट्रॉय। और अब हमको ये जो प्रोटीन मिली है, अब हम इस प्रोटीन का क्या करेंगे?
हाँ, अब हम इस प्रोटीन का क्या करेंगे, एक मिनट, ये जो प्रोटीन हमको मिली है दिस इज इम्प्योर, तो इसको प्योर होने के लिए हम किसके पास भेजेंगे, गोल्जी कॉम्प्लेक्स के पास। किसके पास भेजेंगे, गोल्जी कॉम्प्लेक्स के पास। इज दिस क्लियर एवरीबडी? तो ये देखो आपका जो फर्स्ट स्टेप है उसको इनिशिएशन बोलते हैं, फर्स्ट टीआरएनए को लेकर आना। सेकेंड स्टेप को बोलते हैं इलोंगेशन, यानी अमीनो एसिड धीरे धीरे करके लंबा चेन बना रहा है। और लास्ट में जब प्रोसेस स्टॉप हो जाता है इसको बोलते हैं termination. So this is your initiation, this is your, देखो यहाँ पे इनिशिएशन हो रहा है, स्मॉल सब यूनिट इसको स्कैन कर रहा है, फिर ये लार्ज सब यूनिट को बुला रहा है, फिर अलग अलग टीआरएनए आना स्टार्ट कर रहे हैं और जो यूजलेस टीआरएनए है वो बाहर जा रहे हैं। ऐसे करते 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 आपका फाइनली पूरा प्रोटीन का चेन बन जाता है और ट्रांसलेशन खत्म हो जाता है। अब अब क्या दिया है, ये भी आपका होमवर्क है। डायरेक्ट मैं जा रही हूँ इस पे, आपका तीन क्वेश्चंस है, तीनों क्वेश्चंस ये देखो, एक ये वाला क्वेश्चन, एक ये वाला क्वेश्चन, स्क्रीनशॉट ले लो पॉज करके, और एक ये वाला क्वेश्चन। ये तीनों क्वेश्चंस होमवर्क है, आपको इसके आंसर कमेंट सेक्शन में बताने हैं, ठीक है। चलो next, regulation of gene expression में क्या होता है। देखो हमारे पास ना स्पेशल जीन्स होते हैं। अभी मैं ई कोलाई की बात करती हूँ या मैं आपकी बात करती हूँ, हमको डेली दाल चावल खाने की आदत है, तो हमारी बॉडी में दाल चावल वाले एंजाइम है जो दाल चावल को डाइजेस्ट करते हैं। अचानक से मैंने एक दिन चिकन खा लिया, अभी मेरी बॉडी में अगर चिकन के एंजाइम्स नहीं हैं तो मेरा चिकन पचेगा नहीं, तो उसके लिए मुझे चिकन डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम बनाने पड़ेंगे ताकि मेरा खाना डाइजेस्ट हो जाए। सेम अपने ई कोलाई के साथ होता है। ई कोलाई एक छोटा सा बैक्टीरिया है जिसको साइंटिस्ट लोग का, साइंटिस्ट का फेवरेट बैक्टीरिया है और ये यूज़ करते हैं हम। हाँ चलो चलो, अभी मैं दूर हो गई माइक से। हेलो हेलो हेलो, अभी ठीक है? अभी आवाज़ क्लियर है? वो मेरा हाथ लग रहा था इसलिए शायद कुछ खरखर हो रहा था। अभी क्लियर है? ओके हाँ। तो हमारा जो ई कोलाई है ना, इसका फेवरेट फूड क्या है? ग्लूकोज। पर अगर इसको कभी ग्लूकोज नहीं मिला खाने में मैम तो, तो हम इसको क्या देते हैं? लैक्टोज देते हैं। लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या है? ग्लूकोज, हेलो, क्या है? एक मिनट रुको, अभी आ रहा है क्या? ऐसे कैसे प्रॉब्लम हो रहा है? One second, is this clear now? Hello.
Is this is this better? हाँ ओके ठीक है, नाउ इट्स बेटर, ओके ठीक है। चलो हाँ, हमारे ई कोलाई का फेवरेट फूड क्या है? ग्लूकोज, क्योंकि ग्लूकोज इजीली डाइजेस्ट होता है और, और ये मोनोसैकेराइड है, ठीक है, ये सिंगल शुगर है। हमारे ई कोलाई का, ई कोलाई को ना लैक्टोज अच्छा नहीं लगता क्योंकि लैक्टोज डाइसैकेराइड है, ये दो शुगर से बना है, गैलेक्टोज और ग्लूकोज से। हमारे ई कोलाई को सिर्फ ग्लूकोज चाहिए। अब अगर मैंने उसको लैक्टोज दे दिया तो उसको लैक्टोज ब्रेक करके उसमें से ग्लूकोज निकालना पड़ेगा, बट ब्रेक करने के लिए ई कोलाई के पास एंजाइम तो होना चाहिए, तभी वो हमारे लैक्टोज को ब्रेक कर पाएगा, ठीक है। ओके, अभी जो भी एंजाइम उसको चाहिए वो एंजाइम्स जब एक साथ आके काम करते हैं तो उनको बोलते हैं ओपेरॉन। क्या बोलते हैं? ओपेरॉन। ओपेरॉन मतलब क्या होता है? बहुत सारे जीन्स जब एक साथ मिलके काम करते हैं उसको ओपेरॉन कॉन्सेप्ट बोलते हैं। और ये कॉन्सेप्ट हमको किसने दिया था? ये सीईटी एमसीक्यू में आता है, Francois Jacob and Jacques Monod, यानी जेकब और मोनोड ने हमको ये मेथड बताया था। बट उसके पहले समझो आपकी बॉडी में आपने ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस स्टार्ट किया है, आप कोई प्रोटीन बना रहे हो, बट अब आपको ये प्रोटीन का प्रोसेस रोकना है, अब आपको ये प्रोटीन का प्रोसेस स्टॉप करना है, ठीक है। इसको कैसे स्टॉप कर सकते हो आप? ये आपको दो मार्क्स के लिए क्वेश्चन आता है, ये चार पॉइंट्स पूछा जाता है कि आप प्रोटीन्स को कैसे स्टॉप कर सकते हो, आप उसका लेवल कैसे रेगुलेट कर सकते हो। तो उसके लिए आपके पास चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन क्या है? आप आरएनए ही मत बनाओ, आप ट्रांसक्रिप्शन ही मत होने दो। बट अगर ट्रांसक्रिप्शन हो गया तो उसको प्योर मत करो क्योंकि वो इम्प्योर एमआरएनए है। अगर आपने उसका प्रोसेसिंग भी कर दिया तो आप एमआरएनए को न्यूक्लियस के बाहर मत जाने दो, तो प्रोटीन बनेगा ही नहीं। लेकिन अगर एमआरएनए न्यूक्लियस के बाहर आ गया तो आप उसका ट्रांसलेशन प्रोसेस स्टॉप कर दो। तो ये चार तरीके से आप अपना प्रोटीन बनने से रोक सकते हो, ठीक है। अभी देखो हमारे पास जो अलग अलग जीन्स होते हैं ई कोलाई के पास, जो लैक्टोज को ब्रेक करने में हेल्प करते हैं, वो तीन अलग अलग जीन्स कौन से हैं? सबसे पहले ट्रांस एसिटाइलेज, ये फंक्शनल ग्रुप ट्रांसफर करता है, यानी बेसिकली अपने एंजाइम को एक्टिवेट करता है। दूसरा है गैलेक्टोसिडेज परमिएज। देखो ये आपका सेल है ई कोलाई का, ओके, और आपका ये परमिएज एंजाइम, ये परमिएज एंजाइम क्या करेगा? ये लैक्टोज मॉलिक्यूल को पहले अंदर आने के लिए गेट ओपन करेगा। तो परमिएज एंजाइम लैक्टोज मॉलिक्यूल को परमिशन देता है सेल के अंदर आने के लिए। और एक बार आपका ये लैक्टोज सेल के अंदर आ गया तो आपका बीटा गैलेक्टोसिडेज इसको ब्रेक करेगा और इसमें से ग्लूकोज निकालेगा और उसको हब करके खा लेगा। Okay, so this is how your operon concept works. अब ये कैसे काम करते हैं ध्यान से देखो, हाँ ध्यान से देखो, ठीक है। ओके लुक हियर। सबसे पहली बात, आपका जो पूरा लंबा सा डीएनए होता है, आपका जो पूरा लंबा डीएनए होता है, ठीक है, इसके पास अलग अलग जीन्स होते हैं। हमको ना ये एमआरएनए बनाना है, हमको क्या बनाना है, ये वाला एमआरएनए बनाना है जिससे हमारा एंजाइम्स बनने वाला है जो लैक्टोज को ब्रेक कर सके। पर हम लैक्टोज को कब ब्रेक करेंगे? जब हमारे पास ग्लूकोज नहीं है। जब हमारे पास ग्लूकोज एब्सेंट होता है तब हम लैक्टोज को ब्रेक करते हैं। अभी समझो इधर पे ऑलरेडी ग्लूकोज है, इधर पे ऑलरेडी ग्लूकोज है, तो मुझे एंजाइम्स की ज़रूरत पड़ेगी क्या? नहीं पड़ेगी, यानी मेरा ये ट्रांसक्रिप्शन नहीं होना चाहिए, ट्रांसलेशन नहीं होना चाहिए। तो ट्रांसलेशन प्रोसेस को स्टॉप करने के लिए इंड्यूसर मतलब लैक्टोज, इंड्यूसर मतलब क्या होता है? लैक्टोज। मेरे पास लैक्टोज है ही नहीं तो मुझे प्रोसेस स्टार्ट ही नहीं करना है। तो उस टाइम पे हमारा लैक ओपेरॉन क्या करता है, आपका ये जो रेगुलेटरी जीन है, ये जीन बहुत स्मार्ट है, ठीक है। ये जीन एक प्रोटीन बनाता है जिसको हम बोलते हैं रिप्रेसर प्रोटीन। ये रिप्रेसर प्रोटीन आपके ऑपरेटर रीजन को जाके ब्लॉक कर देता है। देखो ये जो तीन वन टू थ्री नंबर दिया है, this is Z, this is Y, this is A, आपको इसी सीक्वेंस में याद रखना है, ठीक है। Z से आपका ट्रांस एसिटाइलेज बनेगा, Y से आपका परमिएज बनेगा और A से, देखो Z से क्या बनेगा आपका, सॉरी Z से गैलेक्टोसिडेज बनेगा, Y से परमिएज बनेगा और A से ट्रांस एसिटाइलेज बनेगा, A A, ठीक है। तो आपको ये जो तीन जीन्स दिया है, ये तीन जीन से आप तीन अलग अलग एंजाइम बनाने वाले हो। एंजाइम बनाने के लिए मुझे आरएनए पॉलीमरेज की ज़रूरत पड़ेगी और आरएनए पॉलीमरेज किधर आके बाइंड होता है? प्रमोटर रीजन के पास। मेरे पास लैक्टोज है ही नहीं तो मैं क्यों एंजाइम बनाऊं? मेरे पास ग्लूकोज है तो मैं इतनी मेहनत क्यों करूं, ठीक है। ई कोलाई के पास ग्लूकोज है तो वो ये मेहनत नहीं करेगा, ठीक है। तो उसको कौन रोकता है ई कोलाई को? आपका ये रिप्रेसर प्रोटीन है ना, ये सीधा ऑपरेटर रीजन में जाके ब्लॉक हो जाता है, जिसकी वजह से प्रमोटर आगे बढ़ता ही नहीं है, जिसकी वजह से आपका इधर पे एंजाइम बनेगा ही नहीं, ठीक है। लेकिन समझो अभी मेरे पास ग्लूकोज नहीं है तो मेरे इकोलाई को क्या मिल रहा है? लैक्टोज मिल रहा है। अब उसको ये लैक्टोज ब्रेक करना है तो हम क्या करते हैं, हम लैक्टोज ऐड करते हैं मीडियम में, ठीक है। सेम प्रोसेस सेम है, आपका रेगुलेटरी जीन रिप्रेसर प्रोटीन बना रहा है। ये रिप्रेसर प्रोटीन जो है, ये रिप्रेसर प्रोटीन ऑपरेटर रीजन के पास नहीं जाना चाहिए, नहीं तो प्रोसेस ब्लॉक हो जाएगा। पर मुझे इस बार प्रोसेस ब्लॉक करने नहीं करना है, मुझे एंजाइम बनाना है, तो मुझे इस रिप्रेसर प्रोटीन को डाइवर्ट करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगी, इस रिप्रेसर प्रोटीन को लालच देती हूँ कि ले ले तू थोड़ा सा लैक्टोज ले ले, पर मुझे आगे का प्रोसेस करने दे। तो ये रिप्रेसर प्रोटीन को हम ओरिजिनल लैक्टोज नहीं देते, हम इसको लैक्टोज का डुप्लीकेट कॉपी देखते हैं, एलो लैक्टोज देते हैं, जिसके साथ आपका रिप्रेसर प्रोटीन थोड़े टाइम के लिए बिजी हो जाता है और उसी टाइम पे हमारा ऑपरेटर रीजन जो है, ऑपरेटर रीजन के आगे आपका आरएनए पॉलीमरेज जाता है और वो फटाफट से ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन करना स्टार्ट कर देता है। देखो मैं रिपीट करती हूँ, हमको लैक ओपेरॉन कब करना है? जब हमारे पास लैक्टोज है और ग्लूकोज नहीं है। अगर ग्लूकोज है तो आपका ये प्रोसेस स्विच ऑफ रहता है, अगर ग्लूकोज है तो आपका ये प्रोसेस ऑफ रहेगा, अगर ग्लूकोज नहीं है तो आपका ये प्रोसेस ऑन हो जाएगा। तो लैक ओपेरॉन ऑन होगा कि ऑफ होगा, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है? ग्लूकोज के ऊपर और ऑपरेटर रीजन के ऊपर। ऑपरेटर रीजन को कौन कंट्रोल करता है? Repressor protein. रिप्रेसर प्रोटीन किसने बनाया? रेगुलेटरी जीन ने। Is this clear? Regulatory gene को हम आई से भी रिप्रेजेंट करते हैं। Is this clear everybody? यहाँ पे आपको हर एक जीन का फंक्शन डिटेल में दिया है, ठीक है। ओके चलो, तो function of structural genes is controlled by which region? Operator region, नहीं sorry regulatory gene. Structural genes का फंक्शन कौन कंट्रोल कर रहा है? रेगुलेटरी जीन, क्योंकि रेगुलेटरी जीन क्या बनाता है? Repressor protein. अगर ये रिप्रेसर प्रोटीन, रिप्रेसर प्रोटीन आपके प्रमोटर रीजन के साथ जाके ब्लॉक हो गया, आपके प्रमोटर रीजन के साथ जाके ब्लॉक हो गया, तो प्रोसेस आगे बढ़ेगा ही नहीं। तो स्ट्रक्चरल जीन्स का फंक्शन कौन कंट्रोल करता है? रेगुलेटरी जीन। यहाँ पे रेगुलेटरी जीन आएगा, ठीक है, ओके। अभी देखो जीनोमिक्स में क्या बताया गया है। जीनोमिक्स मतलब बेसिकली जीनोम का स्टडी होता है। इधर पे जो भी साइंटिस्ट का नाम दिया है वो आपको पढ़ना है। जीनोम किसने इंट्रोड्यूस किया था? एच विंकलर ने। जीनोम मतलब आपके पॉपुलेशन में जितने भी ऑर्गेनिज्म है, हाँ आपके सॉरी जीनोम मतलब क्या होता है, मेरे बॉडी में जितने भी, मेरे बॉडी में जितने भी, अच्छा देखो बहुत सारे बच्चों को ना कंफ्यूजन है, स्ट्रक्चरल जीन का फंक्शन कौन कंट्रोल करता है, ऑपरेटर कंट्रोल करता है कि रेगुलेटरी जीन कंट्रोल करता है? बेटा अगर रेगुलेटरी जीन ऑप्शन में नहीं दिया है तो आप ऑपरेटर बोलोगे, अगर रेगुलेटरी जीन ऑप्शन में दिया है तो आप रेगुलेटरी जीन ही सिलेक्ट करोगे, ये नहीं आएगा इधर पे, ठीक है, ये इधर आएगा। देखो आपका रेगुलेटरी जीन रिप्रेसर प्रोटीन बना रहा है, रिप्रेसर प्रोटीन जाके प्रमोटर रीजन को ब्लॉक कर रहा है, ठीक है। अगर रेगुलेटरी जीन ऑप्शन में नहीं दिया है तो ऑपरेटर आंसर आएगा, अगर रेगुलेटरी जीन ऑप्शन में दिया है तो आंसर आपका रेगुलेटरी जीन आएगा। या अगर इधर और एक ऑप्शन दिया है बोथ बी एंड डी, तो आंसर ये आएगा। दोनों, दोनों कंट्रोल करते हैं, पहले रेगुलेटरी जीन आता है फिर ऑपरेटर रीजन आता है। मैं ऐसा नहीं बोलूंगी ऑपरेटर का आंसर गलत है। यस एवरीबडी, एक मिनट रुको, कहाँ दिया है बुक में? It precedes, it controls the functioning of the, हाँ देखो इधर ऑपरेटर जीन के पास आपको ये लाइन दिया है कि operator gene controls the functioning of the structural gene, लेकिन इधर देखो आपका ये जो रेगुलेटरी जीन है यहाँ पे भी तो आपको क्या दिया है, regulatory gene it may not be present adjacent, it produces a protein called, ये देखो आपका ये जो प्रोटीन है रेगुलेटरी प्रोटीन, ये रेगुलेटरी प्रोटीन आपके ऑपरेटर जीन को जाके ब्लॉक करता है, जिसके वजह से आपका प्रोसेस स्टॉप हो जाता है।
दोनों आंसर करेक्ट है अमन, मैं आपको वही बोल रही हूँ, दोनों आंसर करेक्ट है। तो आप एग्जाम में ये नहीं लिखोगे कि ऑपरेटर रीजन कंट्रोल करता है, आप क्या लिखोगे कि रेगुलेटरी जीन जो है वो रिप्रेसर प्रोटीन बनाता है, ये रिप्रेसर प्रोटीन ऑपरेटर जीन को जाके ब्लॉक करता है, जिसके वजह से आपका ऑपरेटर जीन आगे के स्ट्रक्चरल जीन को कंट्रोल करता है। आप डायरेक्ट नहीं बताओगे कि स्ट्रक्चरल जीन को कौन कंट्रोल करता है, आप इसको डिटेल में लिखोगे वन सेंटेंस में कि पहले आपका रेगुलेटरी जीन रिप्रेसर प्रोटीन बनाता है, ये रिप्रेसर प्रोटीन ऑपरेटर रीजन को ब्लॉक करता है, जिसके वजह से आपका स्ट्रक्चरल जीन ब्लॉक होता है। और एग्जाम में अगर एमसीक्यू में आया, बोर्ड्स में अगर एमसीक्यू में आया, अगर ये वाला स्टेटमेंट ऑप्शन में है और ये वाला स्टेटमेंट ऑप्शन में है तो आप ये सिलेक्ट करोगे, अगर ये ऑप्शन में नहीं है तो आप ये सिलेक्ट करोगे, क्योंकि पहले रेगुलेटरी जीन आता है फिर ऑपरेटर आता है। Is this clear? Okay, चलो आई होप मैंने क्लियर बता दिया। अभी जीनोम और जीनोमिक्स क्या होता है? जीनोम बेसिकली आपके ऑर्गेनिज्म के बॉडी में टोटल कितना जीन्स है उसके पॉपुलेशन को जीनोम बोलते हैं। और जीनोमिक्स क्या होता है, ये टर्म हमको किसने दिया था? टी एच रॉड्रिक ने। It is the study of genome through analysis. यानी आप ऑर्गेनिज्म के बॉडी में जितने भी जीन्स है जब उसकी स्टडी करते हो तो उसको जीनोमिक्स बोलते हैं। जीनोमिक्स दो टाइप का होता है, एक होता है स्ट्रक्चरल जीनोमिक्स, एक होता है फंक्शनल जीनोमिक्स। स्ट्रक्चरल जीनोमिक्स यानी कि मैप वगैरह बनाना, कौन सा जीन किधर पे प्रेजेंट है वो देखना, और फंक्शनल जीनोमिक्स यानी कौन से जीन का क्या फंक्शन है वो पढ़ना। जीनोमिक्स क्यों पढ़ना चाहिए? क्योंकि उससे अपने को एग्रीकल्चर में हेल्प होगा, अगर हमको सीड के बारे में पता चलेगा, मेडिकल इंडस्ट्रीज में हेल्प होगा, फोरेंसिक स्टडी में हेल्प होगा। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट कब स्टार्ट हुआ था, इसका ईयर पूछते हैं। द प्रोजेक्ट स्टार्टेड इन 1990 और कब खत्म हुआ ये 2003 में खत्म हुआ था। इसके मेन एम क्या थे, क्यों किया हमने ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट? ताकि हम ह्यूमंस के सारे जीन सीक्वेंसेस पढ़ सके, इंफॉर्मेशन स्टोर कर सके, बायो इन्फॉर्मेटिक्स की फील्ड स्टार्ट हुई इसके वजह से, और इसके एथिकल और लीगल रूल्स बनाए गए। यस एवरीबडी, ओके। तो यहाँ पे देखो ये वाला पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है। ह्यूमंस में कितने जीन्स एक्टिवेटेड पाए गए हैं? 33,000 जीन्स। हमारे पास टोटल 3 बिलियन डीएनए बेस पेयर्स है, जिसमें से 33 जीन्स हमारे बॉडी में फंक्शनल पाए गए हैं। यस, आपको ये पूरा टेबल लर्न करना है, इसमें से एक क्वेश्चन कंपलसरी आता है कि ह्यूमंस के पास कितना क्रोमोसोम है, कितना जीन है और कितना बिलियन बेस पेयर है। एक ह्यूमंस वाला इंपॉर्टेंट है, एक ड्रोसोफिला वाला इंपॉर्टेंट है, एक अराबिडोप्सिस वाला इंपॉर्टेंट है और एक ये ई कोलाई वाला इंपॉर्टेंट है। कभी कभी ये भी पूछते हैं, कभी कभी ये भी पूछते हैं, कभी कभी ये भी पूछते हैं, इसीलिए कुछ ऑप्शन में रखो ही मत, आपको पूरा टेबल लर्न करना है। Okay, what is DNA fingerprinting, ये चैप्टर नंबर 12 में भी दिया है। What is DNA fingerprinting? Basically हम इसमें क्या करते हैं, हमारा जो भी डीएनए सैंपल है, जो भी ब्लड सैंपल है, इसमें से हम अपना डीएनए निकालते हैं। ठीक है, सबसे पहली बात, इसका ट्रिक मुझे तो नहीं पता, अगर किसी बच्चे को इसका याद रखने का कोई ट्रिक पता रहेगा तो कमेंट सेक्शन में बता देना, आ, मैं उस कमेंट को पिन कर दूंगी। मुझे इसका ट्रिक पता नहीं है और अभी मुझे कुछ सूझ भी नहीं रहा है। मुझे अगर कुछ दिमाग चला या आप में से किसी को अगर ट्रिक आता होगा तो मैं आपका क्रेडिट नहीं लूँगी, आप कमेंट कर देना, आपके कमेंट को मैं पिन कर दूंगी, ठीक है। ओके, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग मतलब क्या होता है? डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में बच्चों को डाउट है कि अपन अपने फिंगर का प्रिंट लेते हैं, ऐसा नहीं है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में हम अपने डीएनए के सीक्वेंसेस मैच करते हैं कि मेरे डीएनए में ए जी सी टी यू ऐसा सीक्वेंस है, तो आपके डीएनए का सीक्वेंस भी मेरे डीएनए के से मैच कर रहा है क्या, या आपके डीएनए का sequence G G C T U है या जी जी सी सी टी है, तो आपका सीक्वेंस और मेरा सीक्वेंस अलग है, ये कैसे पता चलता है? उसके लिए हम क्या करते हैं, हमारा जो इतना बड़ा डीएनए है, हमारा जो इतना बड़ा डीएनए है, 99.9% डीएनए सबका सेम होता है, सिर्फ 0.1% डीएनए अलग होता है। और ये जो छोटा सा सीक्वेंस होता है इसको बोलते हैं वीएनटीआर। ये चैप्टर नंबर 12 में भी है डिटेल में। इसको क्या बोलते हैं हम? वीएनटीआर, यानी variable number tandem repeat, variable number tandem repeat. तो ये जो 0.1% डीएनए है वीएनटीआर, ये हमको ढूंढ के निकालना है कि मेरा वीएनटीआर और आपका वीएनटीआर सेम है कि नहीं है। तो हम क्या करते हैं, ब्लड सैंपल लेते हैं, इसमें से डब्ल्यूबीसी सेल्स में से हम डीएनए एक्सट्रैक्ट करते हैं। उस डीएनए को एक्सट्रैक्ट करके उसको छोटे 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 पार्ट्स में कट करते हैं रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की मदद से, ठीक है। रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का क्या फंक्शन है चैप्टर ट्वेल्व में आप पढ़ोगे, अभी सिर्फ कॉन्सेप्ट समझो। हमने डीएनए सैंपल लिया, उसको छोटे छोटे पार्ट में कट किया, उसका हमने इलेक्ट्रोफोरेसिस किया, इलेक्ट्रोफोरेसिस करके इलेक्ट्रिसिटी की मदद से हमने उन बैंड्स को सेपरेट किया, और बैंड्स को सेपरेट करके जब हम उसको यूवी लाइट के नीचे देखते हैं तो हमको इधर पे अलग अलग डीएनए का स्ट्रैंड दिखाई देता है। अब इसके साथ मैं अपना डीएनए का फाइल मैच करूंगी, अगर मेरा और ये वाला डीएनए सैंपल मैच हुआ यानी हम दोनों का डीएनए सैंपल सेम है, डीएनए सेम है। अगर मैच नहीं हुआ मतलब हमारा डीएनए सेम नहीं है। इसके बारे में एक एक स्टेप आपको चैप्टर नंबर ट्वेल्व में है, तो वहाँ पे हम देखेंगे। इसके स्टेप्स के नाम देखो खाली क्या क्या है। मतलब इधर पे ना एक्चुअली इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्निक क्या है वो ट्वेल्थ वाले चैप्टर में है। ट्वेल्थ वाले चैप्टर में एक्चुअली इलेक्ट्रोफोरेसिस है, तो उधर पे ये थोड़ा अच्छे से, ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। आप स्टेप देखो क्या क्या स्टेप करते हो। सबसे पहले हम डीएनए लेते हैं, उसको हम छोटे छोटे पार्ट्स में कट करते हैं और उन छोटे छोटे पार्ट्स का हम इलेक्ट्रोफोरेसिस करते हैं। इलेक्ट्रोफोरेसिस मतलब क्या होता है, ऐसे अगार रहता है, इधर एक होल रहता है, ऐसे बहुत सारे, इसके अंदर अब अपना डीएनए सैंपल लोड करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी चालू करते हैं। डीएनए नेगेटिव चार्ज का है तो ये पॉजिटिव पोल की तरफ ये डीएनए भागना स्टार्ट करता है। ये डीएनए जब भागता है तो ऐसे बैंड्स तैयार हो जाते हैं। इन बैंड्स को जब हम यूवी लाइट के नीचे देखते हैं तो हमको लिटरली ऐसे डीएनए का स्ट्रैंड दिखाई देता है और फिर उस स्ट्रैंड को जब हम केमिकल स्टडी करते हैं तो हमको पता चलता है कि इसके अंदर कौन सा कौन सा नाइट्रोजन बेस है, ए जी सी टी, कौन सा कौन सा नाइट्रोजन बेस है, जिससे हम पता कर सकते हैं कि आपके डीएनए का सीक्वेंस क्या है। और मैम ये टेक्निक किधर यूज़ होता है? ये technique murder victims find out करने में यूज़ होता है, रेप विक्टिम्स फाइंड आउट करने में यूज़ होता है, किसी की मरी हुई बॉडी मिली है तो उसका डीएनए मैच करने में यूज़ होता है। यस, ओके। तो हमने इलेक्ट्रोफोरेसिस किया, इलेक्ट्रोफोरेसिस करके इस अगार को हम एक नाइट्रोसेलुलोज पेपर के ऊपर शिफ्ट कर देते हैं, वो पेपर पूरा का पूरा डीएनए एब्जॉर्ब कर लेता है। फिर उस पेपर को हम दूसरे डीएनए के साथ मिक्स करते हैं और फिर उसका हम एक्सरे फोटोग्राफी निकालते हैं और जिससे हमको ये अलग अलग बैंड्स देखने को मिलते हैं। फिर ये बैंड से हम अपना बैंड मैच करते हैं। यस, ये देखो, ये ट्वेल्थ चैप्टर में भी है, ठीक है। आपने सैंपल लिया, सैंपल में से डीएनए को लिया, डीएनए से को रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट किया, क्योंकि इतना बड़ा डीएनए हम नहीं स्टडी कर सकते, हमको इसको छोटे छोटे पार्ट्स में कट करना पड़ेगा। अब ये छोटे छोटे जो पार्ट है इसको मैं इलेक्ट्रोफोरेसिस की मदद से, यानी इलेक्ट्रिसिटी की मदद से अगार में इसको सेपरेट करूंगी तो मुझे ऐसे अलग अलग बैंड्स मिलेंगे और इस बैंड्स को मैं एक्सरे के नीचे मैच करूंगी, मतलब एक्सरे के नीचे देखूंगी और फिर मेरे जो दो अलग अलग डीएनए हैं इनको मैं मैच करूंगी। समझो ये एक लड़की है, इसका मर्डर हुआ है, इसके मर्डर के पास मुझे ये नाइफ मिली है, ठीक है, तो ये क्रिमिनल की नाइफ है। अब इसमें से कौन क्रिमिनल है? इस नाइफ के ऊपर दो ब्लड सैंपल था, एक लड़की का ब्लड सैंपल था और एक मर्डरर का ब्लड सैंपल था। तो लड़की का ब्लड सैंपल लड़की के साथ मैच हो गया, इसलिए हमको पता चल गया कि ये लड़की का ब्लड है। पर जो दूसरा ब्लड सैंपल है वो किसका है, तो ये किसके साथ मैच कर रहा है? यस, चलो, सो आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। यस एवरीबडी, ये क्वेश्चन भी देख लो, इसका भी आंसर आपको मैसेज करना है, कमेंट करना है। Yes and yes, I hope you like this session. थोड़ा सा अच्छे से जाके अगर कोई पर्टिकुलर टॉपिक में डाउट है तो उसका आप डिटेल वीडियो देख सकते हो। अदरवाइज मैंने कोशिश की है कम से कम टाइम टाइम में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उसके ऊपर फोकस करके अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूँ। फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, उसका डिटेल वीडियो जाके देख लो, दो टू की स्पीड में देखोगे तो भी समझ जाएगा। Yes everybody, I hope you are following us on our Insta uh, on our Instagram and as well as on our NEET channel. हमारा इंस्टाग्राम आईडी है gyanlab underscore A P and हमारा नीट का चैनल का नाम है gyanlab N C R T. For your entertainment we also have our vlogging channel lives buffering, इसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो ताकि मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिले। नेक्स्ट अभी मैं कौन सा चैप्टर लाने वाली हूँ, I am planning to take chapter number twelve first. मैंने कुछ और प्लान किया था बट अभी मैं प्लान कर रही हूँ कि पहले मैं चैप्टर नंबर ट्वेल्व ले लूँ, इसके बाद मैं चैप्टर नंबर फाइव ले लूँ इस वीक में, ठीक है। तो ये जो चैप्टर नंबर ट्वेल्व है ये मैं वेनसडे को लूँगी, ये जो चैप्टर नंबर फाइव है ये मैं फ्राइडे को लूँगी, ठीक है। इस मंथ में आपके सारे वन शॉट लेक्चर्स खत्म हो जाएंगे। ऑल द बेस्ट जिनका जिनका प्रीलिम्स चालू है।
चैप्टर नंबर ट्वेल्व में इसलिए ले रही हूँ क्योंकि इसका वेटेज भी ज़्यादा है, प्लस ये फोर्थ चैप्टर से कनेक्टेड है, तो आपको ये फटाक से समझेगा। और चैप्टर नंबर फाइव आपका डिलीटेड वाला पार्ट भी है, तो वो भी हम कवर कर लेंगे, ठीक है। और फिर नेक्स्ट वीक में मैं रेस्पिरेशन, कंट्रोल कोऑर्डिनेशन और चैप्टर नंबर सिक्स ले लूँगी। दो बड़े बड़े चैप्टर्स, एक छोटा चैप्टर, तो आपका भी हो जाएगा टॉपिक कवर और बड़े चैप्टर्स भी कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो वेनसडे को चैप्टर ट्वेल्व, फ्राइडे को चैप्टर फाइव पढ़ के रखो, ठीक है। चलो कल फिजिक्स का लेक्चर होगा, टुमारो फिजिक्स लेक्चर, ठीक है, मोस्टली इवनिंग में होगा। उसका जो भी टाइमिंग है आपको Telegram group पे मिलेगा। प्लीज़ Telegram group ज्वाइन करके रखो तो आपको सब नोटिफिकेशन मिलेगी। Yes, bye bye everybody, have a good day, see you soon.